Hello friends, welcome back to GK Prince Academy. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे UPSSSC VDO exams के सामान्य जानकारी के अध्याय और सॉल्व पेपर की, और ये लेटेस्ट बुक निकाला गया था यूथ के बुक के द्वारा, और इसमें जो है टोटल तीन हज़ार पाँच सौ तिरानवे यानी कि तीन हज़ार छः सौ लगभग साढ़े तीन हज़ार वस्तुनिष्ठ प्रश्न या ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न दिए गए हैं, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा, हो सकता है। ठीक है, इसका अगर हम बात करें तो तीन वीडियो आ चुका है, प्लेलिस्ट बना दिया है। इसके प्रीवियस वीडियो में विश्व का भूगोल हो चुका है और भारतीय इतिहास पूरा कंप्लीट किया जा चुका है, तो उसको भी देखिएगा। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे भारत के भूगोल से संबंधित जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं अभी तक, मतलब कि यूपी ट्रिपल एस सी के एग्जाम में, तो सारे के सारे इसमें लिए गए हैं। आप उसको देखिए और उससे संबंधित थोड़ा थोड़ा करके जो है कुछ डिटेल में चीज़ें दी गई हैं उसके नीचे, तो वो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हो सकता है। ठीक है, तो कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा भूगोल के टॉपिक को इसमें रिवीजन कर सकते हैं एक साथ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ, वीडियो पूरा देखिएगा। ठीक है, सबसे पहली बात, पूरा नहीं देखेंगे तो इसका फ़ायदा जो है एग्जाम में अच्छे तरीके से मिल नहीं पाएगा। ठीक है, लगभग इसमें तीन सौ प्लस क्वेश्चन हैं, जो कि तीन सौ अगर आपने देख मतलब इसको अगर देख लिए एक बार में या थोड़ा सा स्पीड करके भी देखेंगे तो लगभग एक या डेढ़ घंटे दो घंटे में कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो आपका लगभग लगभग जो है भूगोल में जो भी क्वेश्चन पूछे जाने वो सभी का सभी आपको इस तरीके से एक तरीके से आ जाएगा। तो इसलिए वीडियो को पूरा देखिए और एंड तक देखिएगा। फिर इसके बाद अपना जो है फीडबैक देना मत भूलिएगा, और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलिएगा। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। तो भारत भारत का भूगोल पहला पार्ट अगर हम देखें तो भौगोलिक स्थिति से इसमें क्वेश्चन जो पूछे गए हैं उनसे पहले देखते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे छोटा केंद्र जो है शासित प्रदेश है इनमें से? ये दो हज़ार बाईस के पेट के पेपर में पूछा गया था, शिफ्ट सेकंड में आया था। तो इनमें से अगर सबसे छोटा की अगर हम बात करें तो लक्षद्वीप होगा, आंसर इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। इनमें से सबसे छोटा क्या है? लक्षद्वीप जो है सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है। अब देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश जो है वो लक्षद्वीप है। इसकी राजधानी कहाँ पर है? कावारत्ती है। और यहाँ की तिरानवे परसेंट से अधिक आबादी यहाँ की मूल निवासी हैं। और लक्षद्वीप में छोटे बड़े कुल मिलाकर छत्तीस द्वीप शामिल हैं। इसके लक्षद्वीप के अंतर्गत कुल तीन उपद्वीप शामिल किए गए हैं और इसमें पहला है अमीन द्वीप, अमीन द्वीप द्वीप समूह, लेकडाई द्वीप समूह और मिनिकाय द्वीप समूह। ठीक है, और यहाँ के सभी छोटे प्रवाल मूलक एटोल हैं जो चारों ओर से फ्रीजिंग रीफ से घिरे हुए हैं। तो ये कुछ बातें होगी लक्षद्वीप के बारे में जो जानना अति आवश्यक है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न भी दो हज़ार बाईस के पेट में पूछा गया था, भारत की मानक यामोत्तर रेखा कौन सी है? ये माना जाता है, किसको माना जाता है? तो वो मानते हैं बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर को। राइट आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन इसका सही है। बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर को, जो कि भारत के प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद के नैनी से होकर गुजरती है, जो ये मानक जो है समय माना गया है। भारत का मानक समय जीएमटी से बयासी डिग्री ती, तीस मिनट पूर्व है और भारत का समय जीएमटी से साढ़े पाँच घंटे जो है आगे भी है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से भारत के दो पड़ोसी द्वीप देश हैं, इनमें से ये बताना है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा श्रीलंका और मालदीव, ये दो ऐसे देश हैं जो पड़ोसी हैं और द्वीप देश हैं, तो आंसर सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब दो पड़ोसी द्वीप में अगर श्रीलंका की राजधानी की बात करें तो श्री जयवर्धने कोट्टापुर है, इसका राजधानी है और ये जो है भारत के दक्षिण में हिंद महासागर में स्थित है। मालदीव की राजधानी माले है। मालदीव की जनसंख्या और क्षेत्रफल दोनों ही प्रकार से एशिया का सबसे छोटा देश माले को कहा जाता है, मालदीव को कहा जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें होगी। अगला प्रश्न, भारत के कितने राज्य बांग्लादेश के साथ सीमा साझा करते हैं? क्वेश्चन आया गया था पेट के शिफ्ट सेकंड में पूछा गया था कितने राज्य जो है सीमा साझा करता है भारत का, ये बताना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी पार्ट ऑप्शन पाँच, पाँच राज्य जो है सीमा साझा करता है भारत का। कौन कौन से ये भी देख लीजिए और सभी जितने भी पड़ोसी देश हैं भारत के उन सभी के देखेंगे एक एक करके। तो सबसे पहले हम बांग्लादेश बांग्लादेश की बात करेंगे तो इससे जो पांच राज्य कनेक्ट करते हैं, सीमा साझा करते हैं, वो हैं असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम और पश्चिम बंगाल। याद रखिएगा, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम और पश्चिम बंगाल। असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम और पश्चिम बंगाल, ठीक है। इसके बाद चीन के साथ कौन कौन साझित कर, साझा करते हैं तो लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। यहाँ पे अगर देखेंगे तो चार राज्य हैं और एक केंद्र शासित प्रदेश है। तो इस तरीके से टोटल राज्य केंद्र शासित प्रदेश पाँच हो गए, लेकिन अलग अलग अगर पूछा जाएगा तो चार राज्य हो जाएंगे, एक केंद्र शासित प्रदेश जो कि चीन से सीमा साझा करता है। पाकिस्तान से सीमा साझा करने में तो लद्दाख, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, जम्मू कश्मीर, ठीक है। लद्दाख, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, जम्मू कश्मीर, यानी टोटल पाँच हैं। उनमें से दो जो है क्या है, दो जो हैं वो है केंद्र शासित हैं और तीन जो है राज्य हैं। पंजाब, राजस्थान, गुजरात तीन राज्य है, जम्मू कश्मीर, लद्दाख दो ठो केंद्र शासित प्रदेश है। तो इस तरीके से पाकिस्तान का हो गया। नेपाल की अगर हम बात करें तो बिहार, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और पश्चिम बंगाल, ठीक है। बिहार, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और पश्चिम बंगाल, तो यहाँ भी पांच राज्य हैं टोटल जो कि नेपाल से सीमा साझा करते हैं। भूटान की अगर हम बात करें तो पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और असम। भूटान से पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल और असम, ये चार राज्य हैं जो भूटान से सीमा साझा करते हैं। म्यांमार से अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, सिक्किम और सॉरी अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम और मणिपुर, यानी कि चार राज्य जो हैं वो क्या हैं, म्यांमार से सीमा साझा करते हैं, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। अफगानिस्तान से सिर्फ एक केंद्र शासित प्रदेश सीमा साझा करता है और वो है लद्दाख। तो ये हो गए भारत के पड़ोसी देश और उनसे जो टच होने वाले राज्य जो हैं अपने देश के, वो सभी बातें हो गई एक साथ में, ठीक है। तो अब इससे क्वेश्चन अगर आएगा तो आप लोग इसको गलत नहीं होने देना। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे उत्तरी अक्षांश कौन सा है? भारत का सबसे उत्तरी अक्षांश की बात करें तो सैंतीस डिग्री छः मिनट जो है नॉर्थ, ये सबसे उत्तरी अक्षांश माना जाता है। तो राइट आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है।
तो इस तरीके से भारत के भौगोलिक स्थिति जो है उत्तरी गोलार्ध में आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश और अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य आता है। संपूर्ण भारत का अक्षांशीय विस्तार छः डिग्री चार मिनट सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश के मध्य आता है। अगला क्वेश्चन, अगला प्रश्न वन रक्षक के पेपर में पूछा गया था 2022 में। पूर्वी तटीय मैदान के दक्षिणी भाग को कौन सा तट कहा जाता है? तो जो पूर्वी तट का मैदान है, ठीक है, यानी कि अगर हम बात करें भारत के तो इस तरीके से कुछ भारत है और पूर्वी तट ये साइड हो गया, तो इसके तटीय जो मैदान है, ठीक है, ये हो गया। तो दक्षिणी भाग को इसमें जो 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 है वो तट का क्या कहलाता है? तो उसको हम कहते हैं ये कोरोमंडल तट। इसको हम क्या कहते हैं? कोरोमंडल तट कहते हैं इस सेट को। तो आंसर आपका इसमें क्या हो जाएगा? सी पार्ट हो जाएगा कोरोमंडल, ठीक है। पूर्वी तटीय मैदान के दक्षिणी भाग को क्या कहते हैं? कोरोमंडल कहते हैं। और भारत के पूर्वी समुद्री तट में कोरोमंडल तट जो है कन्याकुमारी से लेकर कृष्णा डेल्टा तक है, ठीक है। कन्याकुमारी से लेकर कृष्णा डेल्टा तक जो है क्या है? कोरोमंडल तट है। यानी कि कन्याकुमारी यहाँ पर है, यहाँ से लेकर कृष्णा डेल्टा तक, यहाँ इस तरीके से कोरोमंडल तट। गोलकुंडा तट जो है कृष्णा नदी से गोदावरी डेल्टा तक आता है इतना क्षेत्र। और उत्तरी सरकार तट गोदावरी से उत्तरीय तटीय, उत्तरी तटीय भाग तक इतना क्षेत्र जो आता है वो क्या होता है? उत्तरी सरकार तट होता है। अब भारत के पश्चिमी समुद्र तट में कोंकण तट आता है, ठीक है, और केन, आ, केनरा तट, ठीक है। गुजरात से लेकर गोवा तक का जो क्षेत्र आता है वो कोंकण तट होता है और गोवा से लेकर मंगलुरु तक जो आता है क्षेत्र उसको कहते हैं केनरा तट। और इसके बाद लास्ट में सबसे आता है मालाबार तट, जो मंगलुरु से लेकर कन्याकुमारी तट तक रहता है। तो इस तरीके से ये दोनों क्षेत्र के याद रखिएगा। अगला प्रश्न, अगला क्वेश्चन है भारत के किस राज्य में भारत में कर्क रेखा, कर्क रेखा यानी कि ट्रॉप, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के अति समीपस्थ, समीपस्थ कोई शहर है, ठीक है। इसमें से बताना कि किस राज्य में भारत में कर्क रेखा के अति समीपस्थ कोई शहर है। तो इसमें से अगर देखा जाएगा तो राइट आंसर इसका हो जाएगा बी पार्ट, मध्य प्रदेश राज्य से जो है गुजरती है कर्क रेखा, मतलब उसके समीपस्थ है, तो आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब इसका हम थोड़ा डिटेल देख लेते हैं। देखिए तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तरी अक्षांश को जो है कर्क रेखा कहते हैं। ये भारत के, भारत के मध्य से होकर गुजरती है। ये रेखा भारत के जो है कुल आठ राज्यों से गुजरती है, जिसमें गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा और मिजोरम से होकर गुजरती है। अब अगर हम बात करें कर्क रेखा, रेखा के निकटतम स्थित जो शहर हैं और राज्य हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए भोपाल शहर है जो मध्य प्रदेश में है और ये जो है तेईस डिग्री पच्चीस मिनट इसका उत्तरी अक्षांश है, ठीक है। जबलपुर मध्य प्रदेश में तेईस डिग्री ग्यारह मिनट, उज्जैन मध्य प्रदेश में तेईस डिग्री नौ मिनट, रांची झारखंड में तेईस डिग्री ग्यारह मिनट, गांधीनगर गुजरात में तेईस डिग्री तेरह मिनट, आइजॉल मिजोरम में तेईस डिग्री, तेईस डिग्री कितना है, तेईस डिग्री छत्तीस मिनट, ठीक है। इसके अलावा अगरतला त्रिपुरा में अगर हम बात करेंगे तो ये आ जाएगा तेईस डिग्री पचास मिनट, ठीक है। कोलकाता पश्चिम बंगाल बाईस डिग्री तैंतीस मिनट, रायपुर छत्तीसगढ़ इक्कीस डिग्री सोलह मिनट और राजस्थान जयपुर का छब्बीस डिग्री उनतीस मिनट आता है।
तो इस तरीके से हम इसको कह सकते हैं। राजस्थान जो है, जो जोधपुर का राजस्थान जो है छत्तीस डिग्री छब्बीस डिग्री उनतीस मिनट आता है। तो इस तरीके से स्पष्ट इसको हम कह सकते हैं कि तेईस डिग्री तीस मिनट जो कि कर्क रेखा के सापेक्ष मध्य प्रदेश का भोपाल जो कि तेईस डिग्री पच्चीस मिनट है, वो अक्षांशीय विस्तार पर अवस्थित निकटतम शहर है, इसलिए बी सही है। और आयोग ने इस प्रश्न का उत्तर जो है विकल्प सी को माना था, जो कि पूर्णतः गलत है। और विकल्प सी में कौन सा राज्य था, विकल्प सी में राज्य की बात करेंगे तो कौन सा राज्य था, तो वो था छत्तीसगढ़, जो कि गलत है, ठीक है। अगला प्रश्न, अगला क्वेश्चन है, उस पड़ोसी राष्ट्र की पहचान करें जिसके साथ भारत अपने सबसे लंबी सीमा रेखा साझा करता है। तो कौन सा पड़ोसी देश है, तो वो है बांग्लादेश, इसके साथ सबसे अपनी लंबी सीमा रेखा साझा करता है। अब ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए, क्षेत्रफल और जनसंख्या की दृष्टि से भारत दक्षिणी एशिया का सबसे बड़ा देश है, जिसकी सीमाएं सात देशों से मिलती हैं। भारत के सत्रह राज्यों की सीमाएं पड़ोसी देशों से मिलती हैं। इनमें बांग्लादेश ऐसा पड़ोसी राष्ट्र है जो भारत के साथ अपनी सबसे लंबी सीमा साझा करता है। अब इसका हम लंबाई देख लें, ठीक है। ये राज्य तो देख ही चुके हैं। लंबाई बांग्लादेश की बात करें चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर सीमा साझा करता है भारत के साथ। चीन जो है तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर की सीमा साझा करता है। पाकिस्तान तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर की सीमा साझा करता है। नेपाल एक हज़ार सात सौ इक्यावन किलोमीटर, म्यांमार एक हज़ार छः सौ तैंतालीस किलोमीटर और भू भूटान जो है छः हज़ार छः सॉरी छः सौ निन्यानवे और अफगानिस्तान एक सौ छः किलोमीटर का सीमा साझा करता है। तो सबसे छोटी सीमा रेखा अफगानिस्तान के साथ साझा करता है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शरदीय विषुव यानी कि दिन रात बराबर को शरदीय विषुव कहते हैं और 2019 में किस तारीख को था ये बताना है। तो ये पड़ता है तेईस सितंबर को, यही तेईस इक्कीस तेईस सितंबर या फिर कह सकते हैं किसी के आसपास पड़ता है, तो आंसर इसका ये पार्ट हो जाएगा, ठीक है। विषुव की अगर हम बात करें तो वर्ष का वह समय होता है जब सूर्य विषुवत रेखा पर दोपहर के समय लंबवत होता है। इस समय दोनों गोलार्धों को समान प्रकाश व ऊर्जा प्राप्त होती है। पृथ्वी पर दिन व रात अवधि जो है समान हो जाती है। यह स्थिति वर्ष में दो बार आती है। पहला आता है इक्कीस मार्च को, दूसरा आता है तेईस सितंबर को। बसंत विषुव और शरद विषुव के नाम से जानते हैं दोनों को क्रमशः। अगला प्रश्न, कर्क रेखा निम्नलिखित किस राज्यों से गुजरती है? कर्क रेखा की अगर हम बात करेंगे इनमें से तो गुजरात से गुजरती है, ठीक है, झारखंड से भी गुजरती है, असम से नहीं गुजरती, मिजोरम से गुजरती है, तो राइट आंसर सी पार्ट हो जाएगा। अब कर्क रेखा जो है टोटल भारत के राज्यों में से अगर देखा जाए तो आठ राज्यों में से होकर गुजरती है, ठीक है, गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, झारखंड, त्रिपुरा और मिजोरम से, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जिला भारत के अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है? तो वो जिला का नाम है किन्नौर जिला। आंसर जो है सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। किन्नौर जिला जो पड़ता है हिमाचल प्रदेश का जिला है, जो कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है और इस जिले की सीमा जो है तिब्बत यानी कि चीन के साथ, जो अभी चीन ने आधिपत्य किया हुआ है, तो उसके साथ मिलती है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, इनमें से कौन सी भारतीय क्षेत्र में एक खाड़ी नहीं है? तो उस खाड़ी का नाम क्या है बताना है, तो उस खाड़ी का नाम है अकाबा की खाड़ी। ये भारतीय क्षेत्र में खाड़ी नहीं है। बाकी कच्छ की खाड़ी, कैम्बे या खंबात की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, ये सभी भारतीय क्षेत्र में खाड़ी हैं और अकाबा की खाड़ी जो है भारतीय क्षेत्र में नहीं पड़ती। अकाबा की खाड़ी जो है लाल सागर का भाग है और इसकी सी, सीमा मिस्र, इजराइल, जॉर्डन और सऊदी अरब से लगती है, ठीक है। तो इस तरीके से आंसर आपका डी पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का सबसे बड़ा एकल द्वीप सुदूर दक्षिण में कौन सा है ये बताना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इसका डी पार्ट, ग्रेट निकोबार द्वीप समूह है। आंसर इसका क्या हो जाएगा? डी पार्ट, ठीक है। भारत का सबसे दक्षिणतम द्वीप बड़ा निकोबार द्वीप समूह के नाम से जानते हैं और जिसका दक्षिणतम बिंदु ही भारत का दक्षिणतम बिंदु यानी छः डिग्री पैंतालीस मिनट उत्तरी अक्षांश में पड़ता है। इसे इंदिरा पॉइंट कहा जाता है, जबकि प्रायद्वीपीय भारत का मुख्य रूप से जो है दक्षिणतम बिंदु केप कोमोरिन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य का सबसे लंबा समुद्री मार्ग किनारा है इनमें से? ठीक है, सबसे लंबा समुद्री किनारा किस राज्य का है? तो वो पड़ेगा गुजरात का, आंसर डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। टोटल अगर हम बात करें भारत के राज्यों में तो भारत टोटल नौ राज्यों की सीमा रेखा जो है समुद्र से तट से मिलती है और इनमें से शीर्ष पाँच तट रेखा वाले राज्यों में गुजरात पहले नंबर पर आता है। एक हज़ार दो सौ चौदह दशमलव सात किलोमीटर इसकी सीमा रेखा है समुद्र से, ठीक है। इसके बाद दूसरे नंबर पर आंध्र प्रदेश का नौ सौ तिहत्तर किलोमीटर, तमिलनाडु का तीसरे नंबर पर, महाराष्ट्र चौथे और केरल पाँचवें नंबर पर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह भारत का एक संघ शासित प्रदेश है। निकोबार में द्वीपों की संख्या क्या है? तो निकोबार में द्वीपों की संख्या की बात करेंगे तो टोटल उन्नीस है। आंसर इसका बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और अगर हम बात करें तो इसमें अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जो बंगाल की खाड़ी में स्थित है, इसमें पाँच सौ बहत्तर छोटे छोटे द्वीप हैं। निकोबार में कुल द्वीपों की संख्या उन्नीस है और यह द्वीप वास्तव में समुद्र में डूबे हुए पर्वत के शिखर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का कौन सा संघ राज्य क्षेत्र आकार में सबसे बड़ा है? इनमें से बताना है तो वो है पांडिचेरी। आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। लद्दाख की बात करें तो लद्दाख जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है, जबकि दिए गए विकल्पों के अनुसार पांडिचेरी जो है इनमें सबसे बड़ा हो जाएगा, ठीक है। कुल आठ संघ शासित प्रदेश हैं दिल्ली, चंडीगढ़, लक्षद्वीप, पांडिचेरी, अंडमान निकोबार, दादरा नगर हवेली, जम्मू कश्मीर और लद्दाख, ठीक है। अब इसमें भी छब्बीस जनवरी 2020 को दादरा नगर हवेली और दमन दीव को एक में मिला दिया गया था, जिससे केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या आठ हो गई, अतः वर्तमान में आठ केंद्र शासित प्रदेश और अट्ठाईस राज्य हैं टोटल। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती? तो पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, श्रीलंका। तो इनमें से अगर देखा जाए तो श्रीलंका की सीमा जो है, स्थलीय सीमा जो है भारत के साथ नहीं मिलती, बाकी सारे के साथ मिलती है, ठीक है। अगला प्रश्न, भारत ने पृथ्वी के धरातल पर कितना परसेंट घेरा हुआ है? तो ये हो जाएगा two point two four percent, answer इसका डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। जबकि जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व का सत्रह दशमलव पाँच भाग परसेंट जो है भाग प्रतिनिधित्व करता है। भारत का विश्व में क्षेत्रफल के आधार पर कौन सा स्थान है? तो क्षेत्रफल के स्थान पर सातवां स्थान है भारत का। आंसर डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, छह अन्य देशों की बात करेंगे क्षेत्रफल की दृष्टि से तो पहले स्थान पर रूस आता है, दूसरे कनाडा, तीसरे चीन, चौथे अमेरिका, पांचवा ब्राजील और छठे पे ऑस्ट्रेलिया आता है और सातवें पे भारत का नंबर आता है। तो इस तरीके से क्षेत्रफल वाला जान गए। और जनसंख्या में पहले स्थान पर चाइना है, दूसरे स्थान पर भारत है। अगला क्वेश्चन, अंडमान एवं निकोबार तथा लक्षद्वीप समेत भारत की कुल तटीय रेखा की लंबाई लगभग कितनी है? तो हो जाएगी टोटल सात हज़ार पाँच सौ kilometre. Answer C part correct हो जाएगा, ठीक है।
भारत की समुद्री तटीय रेखा के किनारे से कितनी दूरी तक समुद्र में फैली हुई है? तो टोटल बारह समुद्री मील होता है। आंसर इसका बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। भारत की प्रादेशिक समुद्री तटरेखा से बारह समुद्री नॉटिकल मील यानी कि बाईस दशमलव दो किलोमीटर तक दूरी तक है। यहाँ तक भारत को संपूर्ण अधिकार प्राप्त है। तटरेखा से समुद्री चौबीस समुद्री मील की दूरी को तट को जो है तटीय संलग्न क्षेत्र कहते हैं, जहाँ भारत को राजकोषीय अधिकार, सीमा शुल्क से संबंधित अधिकार, प्रदूषण नियंत्रण और अप्रवासी कानून लागू करने का अधिकार है। अनन्य आर्थिक क्षेत्र तटरेखा से 200 मील दूरी की दूरी तक होता है और इसे उन्नीस सौ बयासी में संयुक्त राष्ट्र convention of the law of the sea द्वारा जो है परिभाषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की स्थल सीमा की लंबाई कितनी है? तो टोटल है पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। आंसर इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और तटीय रेखा की सीमा की लंबाई कितनी है? सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर। जबकि मुख्य भूमि के तटीय भाग की लंबाई छः हज़ार एक सौ किलोमीटर है और भारत का उत्तर से दक्षिण में विस्तार तीन हज़ार दो सौ किलोमीटर है, दो सौ चौदह सॉरी तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर और पूरब से पश्चिम का विस्तार दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर है। भारतीय मानक मेरिडियन पाँच राज्यों के माध्यम से गुजरता है और ये जो है अगर हम बात करें तो इनमें से कौन सा राज्य पाँच में से एक नहीं है, तो वो है बिहार। बिहार से नहीं गुजरता, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ से गुजरता है। और अगर हम बात करें तो इसमें प्रयागराज यानी कि उत्तर प्रदेश से भी होकर गुजरता है, ठीक है। नैनी से होकर, प्रयागराज से होकर गुजरता है, जो कि मानक समय माना गया है। तो इस तरीके से इसका आंसर जो हो जाएगा वो बिहार हो जाएगा, बिहार से नहीं गुजरता। नेक्स्ट क्वेश्चन, पांचों राज्य देख लीजिए, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा। यहाँ से जीएमटी जो है अपना मानक समय जो है इन पांचों राज्यों से होकर गुजरता है। अगला क्वेश्चन है, भारत की सीमाएं कितने देशों से लगती हैं? तो भारत की सीमाएं टोटल सात देशों से लगती हैं। आंसर सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। सात देश कौन कौन से हैं? तो म्यांमार, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, चीन, अफगानिस्तान और पाकिस्तान है। त्रिपुरा अपने उत्तर दक्षिण में जो है पश्चिम में किससे घिरा हुआ है? तो त्रिपुरा अपने उत्तर दक्षिण और पश्चिम में अगर हम बात करें तो बांग्लादेश से घिरा हुआ है। आंसर इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एमरेल्ड द्वीप समूह के नाम से जाना जाता है? तो वो है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। आंसर इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। भारत का मानक समय मेरिडियन कौन सा है? तो वो है बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर। तो आंसर ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भौतिक विभाजन से संबंधित क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत के साथ सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है? तो वो देश है Bangladesh. Answer A part correct हो जाएगा, ठीक है। इसके बारे में बात हो चुकी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक पड़ोसी देश नहीं है वो भी भारत का? तो इनमें से अगर देखा जाए तो यूएई जो है पड़ोसी देश नहीं, बाकी म्यांमार, चीन, मालदीव, भूटान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ठीक है, और नेपाल, ये सब क्या है, पड़ोसी देश है।
निम्नलिखित बताना है कि समुद्र सिक्किम निम्नलिखित में से किस देश के साथ सीमा साझा करता है इनमें से, तो वो है इन सभी के साथ सिक्किम साझा करता है, ठीक है। जो इसको चिकन नेक इस तरीके से करके जो कहा जाता है अरुणाचल प्रदेश के बगल में जो इस तरीके से निकला हुआ है ना, यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे नेपाल है और इस तरीके से यहाँ पे जो है बांग्लादेश स्थित है, तो यहाँ पे जो बीच में पड़ता है तो ये तीनों देशों से मिलता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी की सतह का लगभग कितना परसेंट भारत द्वारा कवर किया गया है, तो वो है दो दशमलव चार परसेंट। बातें हो चुकी हैं, आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व का जल निकाय अंडमान द्वीपों को निकोबार द्वीपों से अलग करता है, कौन सा डिग्री चैनल होता है, तो वो है दस डिग्री चैनल। आंसर इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। दस डिग्री चैनल एक जल अंतराल है जो बंगाल की खाड़ी में अंडमान द्वीप और निकोबार द्वीप को समूह को जो एक दूसरे से अलग करता है, इसलिए दस डिग्री चैनल नाम दिया गया है। यह भूमध्य रेखा के उत्तर अक्षांश में दस डिग्री रेखा पर स्थित है, इसीलिए इसका नाम दस डिग्री चैनल रखा गया है, ठीक है। निम्नलिखित में से क्या दस डिग्री चैनल से अलग होता है, तो वो है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह दोनों एक दूसरे से अलग होते हैं, तो आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। और अगर हम बात करें तो यह एक सौ पचपन मीटर चौड़ी है और एक सौ पचपन किलोमीटर चौड़ी है और दस डिग्री अक्षांश के समीप पश्चिम में बंगाल की खाड़ी को पूर्व में अंडमान सागर से जोड़ती है। नदी द्वीप कौन है इनमें से बताना है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, नदी द्वीप इनमें से अगर हम बात करेंगे तो वो हो जाएगा माजुली द्वीप, जो कि एक नदी द्वीप है, असम में ब्रह्मपुत्र घाटी में स्थित है और यह जो है पूर्वी द्वीप गुवाहाटी से 200 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस द्वीप से जो है एक दशमलव छः सात लाख जनसंख्या है, जिसमें मिसिंग, सोनोवाल, देवरी आदि जनजातियाँ निवास करती हैं। यह विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। भारत का सबसे दक्षिणी छोर कौन सा है इनमें से, तो इसका आंसर हो जाएगा Indira point, answer D part correct हो जाएगा, ठीक है। इंदिरा कॉल जो है ये उत्तरी छोर है सबसे, और किबिथू जो है पूर्वी छोर को कहा जाता है। गुहार मोती या गौर मोता ये जो है पश्चिमी छोर पर स्थित है। निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेश क्षेत्रों में जो है सर्वाधिक बड़ा आकार किसका है, तो वो हो जाएगा पांडिचेरी का, आंसर इसका डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ऐसे अगर देखा जाए ओवरऑल तो सबसे बड़ा लद्दाख का है, फिर जम्मू कश्मीर का, फिर अंडमान निकोबार द्वीप समूह का, फिर दिल्ली का, फिर दादरा नगर हवेली और दमन एवं द्वीप का, फिर इसके बाद आता है पांडिचेरी का, फिर चंडीगढ़ का, फिर लक्षद्वीप का आता है। बस्तर एक आदिवासी जिला है, किस राज्य में पड़ता है, तो ये पड़ेगा आपका छत्तीसगढ़ में, आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। प्रायद्वीपीय भारत का दक्षिणी छोर कन्याकुमारी स्थित है, कहाँ पर, तो ये भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित है, आंसर इसका जो होगा वो बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। भूमध्य रेखा के उत्तर में जो है कन्याकुमारी स्थित है, आंसर इसका क्या हो जाएगा, बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्वत पठार से देखते हैं, कौन सा सबसे ऊंचा भारतीय शिखर है इनमें से, तो वो हो जाएगा कंचनजंगा, ठीक है। भारतीय शिखर सबसे ऊंचा कंचनजंगा है इनमें से। कंचनजंगा जो भारत का दूसरा सबसे ऊंचा शिखर है, इसकी ऊंचाई आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर है। यह नेपाल और सिक्किम की सीमा पर स्थित है और दुनिया का तीसरा सबसे ऊंचा शिखर है। ज्ञातव्य है कि भारत का सबसे ऊंचा शिखर केटू गाडविन है, जो कि पाक अधिकृत कश्मीर में स्थित है और यह विश्व का दूसरा सबसे ऊंचा शिखर है, ठीक है।
तो ये हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अरावली पर्वत, अरावली पर्वत श्रेणी से सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? तो वो है Guru Shikhar. Answer C part correct हो जाएगा, ठीक है। और अगर हम बात करें तो अरावली की अधिकतम ऊंचाई माउंट आबू के गुरु शिखर यानी कि एक हज़ार सात सौ तो बाईस मीटर से मिलती है, जबकि नीली नीलगिरी की अधिकतम ऊंचाई जो है डोडा बेट्टा है और यह दो हज़ार छः सौ सैंतीस मीटर में मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट किन के बीच स्थित है? तो यह नेपाल और तिब्बत के मध्य स्थित है। आंसर इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। विश्व की सबसे ऊंची चोटी जो है माउंट एवरेस्ट ये नेपाल और तिब्बत के मध्य स्थित है। इसकी ऊंचाई आठ हज़ार आठ सौ उनतालीस दशमलव छियासी मीटर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विंध्य पर्वत उत्तर पश्चिम में अरावली पर्वत श्रृंखला और दक्षिण में निम्नलिखित में से किस श्रेणी से घिरा हुआ है? तो ये जो है सतपुड़ा रेंज से घिरा हुआ है। आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। विंध्य पर्वत जो है उत्तर पश्चिम में अरावली पर्वत श्रृंखला और दक्षिण में जो है सतपुड़ा रेंज से घिरा हुआ है। ये झारखंड, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। ये परतदार चट्टानों से बना हुआ है। विंध्याचल पर्वतमाला उत्तर भारत को दक्षिण भारत से अलग करती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रृंखला को सह्याद्री कहा जाता है? तो वो पर्वत है पश्चिमी घाट, ठीक है। आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। पश्चिमी घाट जो होता है मतलब जो है पर्वत श्रृंखला को सह्याद्री भी कहा जाता है। यह पर्वत श्रृंखला गुजरात से कन्याकुमारी तक एक हज़ार छः सौ किलोमीटर लंबी है। यह अपनी जैव विविधता के लिए विश्व प्रसिद्ध है। 2012 में यूनेस्को ने विश्व के पश्चिमी घाट क्षेत्र को जो है विश्व धरोहर स्थल घोषित किया था। प्रसिद्ध चोटी K two Mount Godwin Austen श्रृंखला में स्थित है और कौन सी श्रृंखला में है? तो यह काराकोरम श्रृंखला में स्थित है। आंसर इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और जो कि पाद पाक अधिकृत कश्मीर में है और संसार में एवरेस्ट के बाद दूसरी सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। इसका नाम हेनरी सवाई गॉडविन ऑस्टिन के नाम पर हुआ है। इसे लोग स्थानीय लोग क्या कहते हैं? दापसांग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिमी घाट का सबसे उच्चतम शिखर, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पश्चिमी घाट का सबसे उच्चतम शिखर कौन सा है, नाम बताना है, तो वो हो जाएगा Anamudi. Answer A part correct हो जाएगा, ठीक है। अनाईमुड़ी जो है पश्चिमी घाट का सबसे उच्चतम शिखर है और यह जो है केरल में स्थित है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी भी है। ये कार्डामम पहाड़ी, अन्नामलाई पहाड़ी और पालिनी पहाड़ियों के मिलन बिंदु पर जो है एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान के दक्षिणी स्थित क्षेत्र में स्थित है। इसकी ऊंचाई दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प लघुत्तर हिमालय पर्वत की सबसे लंबी पर्वतमाला है? तो इनमें से इसका आंसर क्या हो जाएगा? पीर पंजाल पर्वतमाला, ठीक है, सबसे लंबी पर्वतमाला है लघुत्तर हिमालय पर्वत की। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? C part. नेक्स्ट क्वेश्चन, भ्रंशोत पर्वों पर्वतों में निम्नतर खंड होते हैं, किस प्रकार होते हैं? तो अगर हम बात करें तो उनके उन्हें कहा जाता है हार्स्ट, हार्स्ट कहते हैं। आंसर इसका सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। जब दो भ्रंशों के बीच एक स्तंभ या, या यथावत रहे तो और किनारे के स्तंभ नीचे धंस जाएं तो ब्लॉक पर्वत का निर्माण होता है। भारत का सतपुड़ा पर्वत जो है जर्मनी का ब्लैक फॉरेस्ट व वासजेस पर्वत और पाकिस्तान का साल्ट रेंज और संयुक्त राज्य अमेरिका का वास वासाज चेंज व सियरा नेवादा ब्लॉक पर्वतों के उदाहरण हैं, ठीक है। जबकि दो भ्रंशों के किनारों के स्तंभ यथावत रहो, बीच का स्तंभ जो है ऊपर उठ जाए इस तरीके से, तो ये हार्स्ट पर्वत का निर्माण होता है। जर्मनी का हार्ज पर्वत इसका प्रमुख उदाहरण है।
प्रायद्वीपीय पहाड़ी मैदान यानी कि पठार की एक अनोखी विशेषता काली मिट्टी का क्षेत्र है, जिसे क्या कहते हैं? तो उसको हम कहते हैं Deccan trap. Answer B part हो जाएगा, ठीक है, दक्कन ट्रैप। और अगर हम बात करें तो ये कहाँ पाया जाता है दक्कन ट्रैप का विस्तार? तो महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, तमिलनाडु, कर्नाटक, उड़ीसा आदि राज्यों में यह है। और ये लावा के अपक्षय से काली मिट्टी का विकास इन क्षेत्रों में हुआ है। काली मिट्टी में अगर हम बात करें तो कपास की खेती सर्वाधिक की जाती है। हिमालय की हिमालय या हिमाद्री के सुदूर उत्तरी भाग की औसत ऊंचाई लगभग कितने मीटर है? तो यह है छः हज़ार metre. Answer B part correct हो जाएगा, ठीक है, छः हज़ार मीटर है। भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? तो देखिए इसमें अगर हम आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? तो हो जाएगा अनाईमुड़ी, ठीक है। भारतीय प्रायद्वीप यानी कि दक्षिणी भारत की पूछा गया तो अनाईमुड़ी हो जाएगा। अनाईमुड़ी जो है सबसे ऊंची चोटी है और यह अन्नामलाई की पढ़ाई पहाड़ियों पर स्थित है। और इसकी अगर हम बात करें तो केरल राज्य के इडुक्की जिले में स्थित है, ठीक है, अनाईमुड़ी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा पठार भारत की खनिज भारत का हृदय के रूप में जाना जाता है? तो वह है छोटा नागपुर पठार। आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। इसे हार्ट लैंड ऑफ इंडिया कहते हैं छोटा नागपुर पठार को, क्योंकि यह खनिज संपन्न क्षेत्र है और इसे भारत का रूर भी कहा जाता है, ठीक है, प्रदेश के नाम से जानते हैं। छोटा नागपुर पठार अभ्रक, बॉक्साइट, तांबा, चूना, पत्थर, लोहा, अयस्क और कोयला जैसे खनिजों का जो है भंडार गृह है। तो ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं खनिज से संबंधित, इसीलिए जो है इसे क्या कहते हैं? भारत का हृदय कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा महान हिमालय या हिमाद्री पर्वत में शिखर नहीं है? तो वो है माउंट नागटिब्बा, ठीक है, माउंट नागटिब्बा जो है ये महान हिमालय हिमाद्री पर्वत शिखर में स्थित नहीं है। बृहद हिमालय को हिमाद्री, महान हिमालय या सर्वोच्च हिमालय की संज्ञा दी गई है। यह सिंधु नदी के गार्ज से अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र नदी तक मोड़ तक फैला हुआ है। महान हिमालय के प्रमुख चोटियों में माउंट एवरेस्ट का नाम आता है, माउंट कंचनजंगा है, माउंट मकालू है, माउंट नंदा देवी है। बृहद हिमालय की औसत ऊंचाई छः हज़ार मीटर है। माउंट नागटिब्बा पर्वत जो है ये शिखर लघु हिमालय श्रेणी की पर्वत चोटी जो कि उत्तराखंड में स्थित है। तो इसीलिए जो है ये आंसर इसका क्या हो जाएगा? आंसर इसका नागटिब्बा हो जाएगा हो जाएगा जो कि बृहद हिमालय में नहीं पाई जाती, महान हिमालय या हिमाद्री में नहीं पाई जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा लघु हिमालय या हिमाचल के महत्वपूर्ण पहाड़ी रिजॉर्ट्स में से एक नहीं है? तो वो है बाणासुर, ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? बाणासुर। चैल चैल, रानीखेत एवं नैनीताल, ये तीनों जो है लघु हिमालय के पहाड़ी रिजॉर्ट्स के अंतर्गत आते हैं, जबकि बाणासुर जो है लघु हिमालय या हिमाचल पहाड़ी के रिजॉर्ट्स के अंतर्गत नहीं है। चैल हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले में स्थित है, जबकि रानीखेत उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले में स्थित है, ठीक है। और नैनीताल उत्तराखंड राज्य का प्रमुख नगर है तथा नैनीताल जिले का मुख्यालय भी है। बाणासुर सागर बांध केरल राज्य के वायनाड जिले में स्थित है, ठीक है, वायनाड जिला याद करिए जो प्रसिद्ध है, इसमें चर्चा में है। इस बांध का निर्माण बाणासुर सागर परियोजना के अनुसार हुआ। यह परियोजना उन्नीस सौ उन्यासी में प्रारंभ हुई थी। कौन सा सर्वोच्च पर्वत शिखर है जो पूरी तरह से भारत में स्थित है? इनमें से कौन सा ये बताना है, ठीक है।
तो ये वीडियो के पेपर में पूछा गया था। अब अगर हम बात करें इनमें से तो देखिए ये विवादित है क्वेश्चन, देखिए स्टार लगा हुआ है, इसका हम डिटेल में देखते हैं। भारत में पूर्ण रूप से स्थित सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है वो कंचनजंगा है, आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर जिसकी ऊंचाई है और यह सिक्किम और नेपाल की सीमा पर स्थित है। माउंट केटू यानी कि गाडविन ऑस्टिन की बात करें तो आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर भारत का सर्वोच्च शिखर है, जो कि काराकोरम पर्वत श्रेणी में स्थित है। वर्तमान में यह पाक अधिकृत कश्मीर यानी कि पीओके का अंग है और आयोग ने इस प्रश्न का उत्तर नंदा देवी को माना है। ठीक है, तो इस तरीके से ये था, जबकि इसमें माउंट केटू जो है यानी गाडविन ऑस्टिन और कंचनजंगा ये दोनों भी भारत के अंदर ही पाए जाते हैं। ठीक है, तो तीन ऑप्शन होना चाहिए, लेकिन इसमें जो है नंदा देवी माना था। चलिए अगला प्रश्न, पश्चिमी घाट इसमें से का क्या है? तो पठारों का ढलान है पश्चिमी घाट, आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाए, जो कि गुजरात और महाराष्ट्र की सीमा से शुरू होकर गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु होते हुए कन्याकुमारी में समाप्त हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, काराकोरम पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? तो वो है माउंट केटू, आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, इसके बारे में बात हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पोनमुडी दक्षिणी भारत का एक छोटा सा हिल स्टेशन और एक किस शहर के पास स्थित है? तो पोनमुडी जो है ये तिरुवनंतपुरम के पास स्थित है, आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तिरुवनंतपुरम कहाँ पर है? तो केरल जिले, केरल राज्य में है, आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी घाटी हिमालय पर्वत श्रृंखला में स्थित नहीं है? तो वो है अराकू, आंसर इसका क्या हो जाएगा? डी पार्ट करेक्ट है। हिमालय एक पर्वत तंत्र है जो भारतीय उपमहाद्वीप को मध्य एशिया और तिब्बत से अलग करता है। उत्तर से दक्षिण के क्रम में तीन समांतर श्रेणियां महान हिमालय, मध्य हिमालय और बाह्य हिमालय या शिवालिक हिमालय से मिलकर बना है, जो पश्चिम से पूर्व की ओर लगभग ढाई हज़ार किलोमीटर की लंबाई में फैली है। हिमालय पर्वत श्रृंखला में करेवास, भागीरथी, काठमांडू घाटी स्थित है, जबकि अराकू घाटी जो है आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम जिले में स्थित पर्वतीय स्थल है, जो कि पूर्व घाटी, पूर्वी घाट पर्वत के स्थित एक घाटी है। ठीक है, तो इसलिए जो है आपका इसमें अराकू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मेघालय पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है इनमें से? तो मेघालय पठार की सबसे ऊंची चोटी की अगर हम बात करेंगे तो आंसर हो जाएगा शिलांग चोटी, आंसर डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, मेघालय पठार प्रायद्वीपीय पठार का ही विस्तार है, जो भ्रंशन के कारण जो है प्रायद्वीपीय भाग से मालदा गैप द्वारा पृथक हो गया और मेघालय पठार की सबसे ऊंची चोटी जो है नाम शिलांग है। गारो खासी जयंतिया पहाड़ियाँ भी मेघालय पठार के ही भाग हैं, जबकि मिकिर पहाड़ियाँ जो दिया गया है यह असम के काजीरंगा उद्यान के दक्षिण में स्थित है। पहाड़ियों का एक समूह जो कार्बी अगलांग पठार का हिस्सा है और इसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम है दम्बू चुको। क्या नाम है? दम्बू चुको। नेक्स्ट क्वेश्चन, भौगोलिक इतिहास के अनुसार भारत का प्राचीनतम पर्वत कौन सा है? तो वह है Aravalli, answer C part correct हो जाएगा। ठीक है, अरावली की पहाड़ियाँ राजस्थान में स्थित है, यह सबसे पुरानी चट्टानों से बनी हुई है। इसमें सबसे ऊंची चोटी माउंट आबू पर स्थित गुरु शिखर है। ठीक है, तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? अरावली। नेक्स्ट क्वेश्चन, केरल में स्थित सर्वोच्च पर्वत चोटी का नाम बताइए तो वो है अनाईमुडी, आंसर सी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, अनाईमुडी के बारे में बातें हो चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस भारतीय पर्वत चोटी की ऊंचाई सबसे कम है इनमें से? तो वो हो जाएगा मुकुट पर्वत की सबसे कम है। अब ऊंचाई की बात करें तो कंचनजंगा की ऊंचाई है आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर सिक्किम में, नंदा देवी सात हज़ार आठ सौ सत्रह मीटर उत्तराखंड में, कामेट पर्वत सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर उत्तराखंड में, मुकुट पर्वत सात हज़ार दो सौ मीटर उत्तराखंड में। तो सबसे कम ऊंचाई मुकुट पर्वत की हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया के सबसे क्षार सबसे बड़े क्षार क्षार रेगिस्तान में एक भारत कहाँ स्थित है, इनमें से बताना है। तो वो हो जाएगा कच्छ गुजरात में, आंसर डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। गुजरात जो है भारत में स्थित कच्छ का रण एक विशाल क्षार युक्त दलदली वीरान क्षेत्र है। कच्छ के रण में नमक का विशाल भंडार है। गुजरात में उत्पादित होने वाले कुल नमक का एक बटा तीन भाग कच्छ के रण से प्राप्त होता है। कच्छ का रण देश की सबसे बड़ी वन्य जीव अभ्यारण्य वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में से एक है। लगभग तेईस हज़ार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में यह फैला हुआ है। अगला प्रश्न, कंचनजंगा जो विश्व में तीसरा सबसे बड़ा पर्वत है और ये किसके बीच सीमा के बीच है? तो ये भारत और नेपाल के बीच स्थित है। आंसर इसका सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस पर्वतीय स्थान की ऊंचाई समुद्र तल से सबसे अधिक है इनमें से? तो वो हो जाएगा इसका आंसर बी पार्ट, ऊटी। ऊटी ऊटी की ऊंचाई इनमें से सबसे अधिक है, ठीक है। अब दार्जिलिंग की ऊंचाई की बात करेंगे तो 2042 मीटर पर है और ऊटी की बात करेंगे तो 2240 पर है, शिमला 2202 पर है, डलहौजी एक हज़ार नौ सौ सत्तर पर है, मीटर पर है। तो इस तरीके से सबसे ऊंची ऊंचाई जो हो जाएगी ऊटी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तरी अंडमान का उच्चतम बिंदु 732 मीटर पर स्थित कौन सी चोटी है? तो वो है सैडल पीक। आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। Saddle peak mount Deomali Odisha के कोरापुट जिले में है और करोह चोटी जो है हरियाणा के राज्य के पंचकूला जिले में है और बेटल लिंग चिप के नामक चोटी जो है त्रिपुरा राज्य में स्थित है। तो इस तरीके से याद रखिएगा। अब देखते हैं दर्रा के बारे में क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है कि वह मार्ग कौन सा है जो भारतीय राज्य सिक्किम को चीन से तिब्बत तिब्बतीय स्वायत्त क्षेत्र से जोड़ता है और प्राचीन सिल्क रोड की एक प्रशाखा का हिस्सा बनाता है? तो वह है नाथुला दर्रा। आंसर इसका हो जाएगा बी पार्ट, ठीक है। अब नाथुला दर्रा जो कि कहाँ पर है, ये भारत के सिक्किम को चीन से तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र से जोड़ता है। तो नाथुला दर्रा बेसिकली सिक्किम में पाया जाता है, ठीक है। ये प्राचीन सिल्क रोड का एक शाखा का हिस्सा बनता है और भारत चीन के उन्नीस सौ बासठ हुए युद्ध के बाद इसे बंद कर दिया गया था। इसे पुनः चार जुलाई 2006 को व्यापार के लिए खोल दिया गया। और ला शब्द जो है तिब्बती भाषा में दर्रे के लिए प्रयोग किया जाता है। दिए गए दर्रों, उनके नाम और स्थानों का सही जोड़ा बताना है, ठीक है। जो जिला और बुर्जिला जम्मू कश्मीर में है। अगले हम, अगला हम देखते हैं कौन सा इसमें से सही है। पहला हो गया। अब दूसरा ऑप्शन इसमें दूसरा दिया गया कि बड़ा लाचला और शिपकिला जो है उत्तर प्रदेश में है, थागला, नीति पास और लिपुलेख हिमाचल प्रदेश में, नाथुल्ला और जेलेपला सिक्किम में है। तो इनमें से हमें बताना है कि कौन सा जोड़ा सही नहीं है। सही जोड़े की अगर हम बात करेंगे तो इसमें जो बड़ा लाचा शिपकिला उत्तर प्रदेश यह गलत है और थांगला नीति पास और लिपुलेख जो दिया गया ये भी गलत है। दो और तीन गलत है, बाकी पहला और चौथा सही है। क्यों गलत देखते हैं, ठीक है, कहाँ कहाँ पर है दर्रा। तो जो जिला और बुर्जिला दर्रा है दोनों जम्मू कश्मीर में है। बड़ा लाचला और शिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश में, ना कि उत्तर प्रदेश में। नीति लेख माना और लिपुलेख ये उत्तराखंड में दर्रा, नाथुल्ला और जेलेपला ये सिक्किम में है और चांगला दर्रा लद्दाख में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा राज्य पालघाट दर्रे के आपस में जुड़े हुए हैं? तो वो राज्य है केरल और तमिलनाडु। आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
पालघाट दर्रा जो है ये पश्चिमी घाट पर्वत के एक बड़ा दर्रा है, नीलगिरी पहाड़ियों और अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच स्थित यह दर्रा लगभग बत्तीस किलोमीटर चौड़ा है। ये केरल और तमिलनाडु दोनों राज्यों के बीच एक दर्रा यातायात के लिए प्रमुख मार्ग की भूमिका निभाता है। पालघाट दर्रा से होकर गुजरने वाले राजमार्ग अथवा और रेल मार्ग कल्लड़ में पलक्कड़ को तमिलनाडु में कोयम्बटूर से जोड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पर्वतीय दर्रा उत्तराखंड में स्थित नहीं? इनमें से तो सिपकीला दर्रा वो नहीं स्थित है, ठीक है। सिपकीला जो है हिमाचल प्रदेश का प्रमुख दर्रा है और यह हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले को तिब्बत से जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जोजिला पास किससे जोड़ता है? तो जोजिला पास जो है लेह और श्रीनगर को जोड़ता है, तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। लेह और श्रीनगर को जोजिला पास जोड़ता है। कौन सा दर्रा दीपक तिब्बत के साथ सिक्किम राज्य को जोड़ने वाली भारत चीन सीमा पर स्थित है? इनमें से तो बताना है कि कौन सा दर्रा ऐसा है जो भारत चीन सीमा पर स्थित है और तिब्बत को जोड़ता है, तो इसके बारे में बात हो चुका है। पहला क्वेश्चन ये था, नाथुला दर्रा हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है। उन्नीस सौ बासठ में बंद कर दिया गया था, इसके बाद दो हज़ार छः में इसे फिर से खोल दिया गया था। नाथुला दर्रा जो है सिक्किम में है। बनिहाल दर्रा श्रीनगर से जम्मू कश्मीर जाने का रास्ता है। दोहरांग तो रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश पीर पंजाल श्रेणी में स्थित है और खारदुंगला दर्रा जो है लद्दाख से सियाचिन जाने का मार्ग है। तो इस तरीके से ये आंसर हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिमला सिपकीला दर्रा हिमालय की किस घाटी में स्थित है? तो यह सतलज घाटी में स्थित है। आंसर इसका हो जाएगा डी पार्ट, ठीक है। यह शिमला से तिब्बत को जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रोहतांग दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यह हिमाचल प्रदेश में ही स्थित है। आंसर इसका क्या हो जाएगा? ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अब झील और प्रपात से क्वेश्चन देखते हैं। चिल्का झील ओडिशा राज्य में स्थित भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, जो कि किसके दक्षिणी ओर स्थित है? तो यह स्थित है महानदी डेल्टा के दक्षिणी ओर। आंसर इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। महानदी डेल्टा के दक्षिणी ओर स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सी झील मणिपुर में स्थित है? तो वो झील का नाम है लोकटक। आंसर क्या हो जाएगा? बी पार्ट। लोकटक झील जो है भारत की ताजे पानी की एक बड़ी झील है और यह झील मणिपुर की राजधानी इम्फाल से तिरपन किलोमीटर और दीमापुर रेलवे स्टेशन के निकट स्थित है। यह दुनिया की एकमात्र तैरती हुई झील भी इसे कहा जाता है। केबुल लामजाओ नेशनल पार्क जो है इसी झील में स्थित है, जो विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क भी है। तो इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चिल्का झील कहाँ पर स्थित है? तो ये उड़ीसा राज्य में है। आंसर इसका क्या हो जाएगा? सी पार्ट, ठीक है। चिल्का झील उड़ीसा प्रदेश के समुद्री अपवाही जल से बनी एक झील है और भारत की सबसे बड़ी एवं विश्व की दूसरी सबसे बड़ी जो है खारे पानी की झील है, ठीक है। खारे सबसे बड़ी समुद्री झील कह सकते हैं। तो इस तरीके से हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, झील कौन सी झील जो है भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील और यह भारत की सबसे बड़ी झील भी है? तो वह है चिल्का झील। आंसर बी पार्ट हो जाएगा, जो कि उड़ीसा राज्य में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मूक घाटी यानी कि साइलेंट वैली कहाँ स्थित है? तो साइलेंट वैली आंसर इसका ए पार्ट हो जाएगा, केरल में स्थित है। आंसर इसका क्या हो जाएगा? ए पार्ट हो जाएगा। ये नीलगिरी पठार के अनियमित ढंग से फैला हुआ है। थोसेघर वाटरफॉल किस राज्य में स्थित है? तो यह स्थित है महाराष्ट्र में। आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा।
जबकि दूध सागर जलप्रपात भारत के गोवा राज्य में है। तो जोग या गरसक्का जल गरसोप्पा जलप्रपात भारत के कर्नाटक में है और डुडुम्मा जलप्रपात उड़ीसा राज्य में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, मिलान करना है इसमें से पुलिकट झील, चिल्का झील, वुरल उलर झील और सांभर झील। अब इसमें बताना है कि कौन सी झील किससे किस राज्य में स्थित। तो पुलिकट झील की अगर हम बात करें तो तमिलनाडु राज्य में स्थित है, ए का थ्री हो जाएगा। चिल्का झील जो है वह उड़ीसा राज्य में स्थित है, बी का वन हो जाएगा। उलर झील की बात करेंगे तो कश्मीर राज्य में स्थित है, आंसर इसका फोर हो जाएगा। और सांभर झील जो है राजस्थान में स्थित है। तो इस तरीके से इसको मिलाते हैं, आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अपवाह तंत्र से क्वेश्चन देखते हैं। काली और तीस्ता नदी के बीच के हिमालय के, के भाग को क्या नाम दिया गया है? तो उसको हम कहते हैं नेपाल हिमालय। आंसर इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, नेपाल हिमालय। ठीक है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर भागीरथी और अलकनंदा नदी मिलकर गंगा नदी का निर्माण करती हैं? तो वह है देवप्रयाग। देवप्रयाग में जो है भागीरथी और अलग नदी नदी मिलकर जो है गंगा नदी का निर्माण करती हैं। तो आंसर इसका हो जाएगा बी पार्ट देवप्रयाग। ठीक है, गोदावरी नदी गोदावरी नदी महाराष्ट्र के किस जिले से निकलती है? तो वो हो जाएगा नासिक। आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा। गोदावरी महाराष्ट्र के नासिक जिले से त्र्यंबक नामक स्थान से गुजरती है। यह प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। इसे दक्षिण की गंगा या वृद्ध गंगा के नाम से भी जानते हैं। गोदावरी की प्रमुख सहायक नदियों में पूर्णा, वर्धा, मंजीरा, पेनगंगा, वेनगंगा, प्राणहिता आदि नदियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी हिमालय तंत्र की नदियां हैं? इसमें से बताना हिमालयी नदी तंत्र की नदियां इनमें से कौन सी है? कावेरी, गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी। अब इसमें से कौन कौन सी हैं? तो अगर हम आंसर की बात करेंगे तो आंसर इसका हो जाएगा दो और तीन, यानी कि गंगा और ब्रह्मपुत्र, ये दोनों नदियां हिमालय तंत्र की हैं, बाकी दो नदियां हिमालय तंत्र की नहीं हैं। ठीक है, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र हिमालय तंत्र की नदियां हैं और जबकि कावेरी और गोदावरी दक्षिण भारत की नदियां हैं। ठीक है, गंगा नदी का उद्गम उत्तराखंड के उत्तरकाशी में गोमुख के निकट गंगोत्री हिमनद से होता है और ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम तिब्बत के जो है मानसरोवर झील से पास जो है एक क्या कहते हैं ग्लेशियर है जिसका नाम है चेमायुंगडुंग ग्लेशियर, वहाँ से जो उद्गम होता है। गोदावरी नदी का उद्गम पश्चिम घाट के त्र्यंबक पहाड़ी से और कावेरी नदी का उद्गम पश्चिम घाट के ब्रह्मगिरी पहाड़ी से हुआ है। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस नदी के बेसिन का कुल पुनः पूर्ति प्रयोग सर्वाधिक है? तो इसमें से अगर देखा जाए तो वह है कृष्णा नदी का। आंसर इसका बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी खंभात की खाड़ी में नहीं मिलती है? तो वह है कोयना नदी। आंसर सी पार्ट हो जाएगा। खंभात की खाड़ी जो है गुजरात में स्थित है। कहाँ पर है? गुजरात में। और खंभात की खाड़ी में गिरने वाली नदियों में नर्मदा है, ताप्ती है, माही है और साबरमती है। जबकि कोयना नदी जो है कृष्णा की सहायक नदी है जो महाबलेश्वर महाराष्ट्र से निकलकर कराड़ जिले में कृष्णा से मिल जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प भारतीय प्रायद्वीप के पश्चिम की ओर बहने वाली दूसरी सबसे बड़ी नदी है? तो वो हो जाएगी तापी नदी। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। ताप्ती नदी को ही तापी नदी भी कहा जाता है। यह नदी मध्य भारत, दक्षिण मध्य प्रदेश राज्य दक्कन के पठार में गाविलगल पहाड़ियों से निकलती है, जो पश्चिम की ओर सतपुड़ा श्रेणी के दो पहाड़ों पहाड़ों के बीच से होकर महाराष्ट्र राज्य के जलगांव पठार को पार करके गुजरात राज्य में सूरत से होते हुए खंभात की खाड़ी में गिरती है। यह पश्चिम की ओर बहने वाली दूसरी सबसे बड़ी नदी है, जबकि नर्मदा पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे बड़ी नदी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर पिनाकिनी के नाम से जानी जाती है? तो वो नदी है पेन्नार। आंसर इसका डी ऑप्शन से हो जाएगा, ठीक है। पेन्नार नदी को उत्तर पिनाकिनी के नाम से जानते हैं। पेन्नार नदी कर्नाटक राज्य के चेन्ना केशव पहाड़ी से निकलकर पूर्व की ओर पाँच सौ सत्तानवे किलोमीटर बहकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। पापाधन और चित्रावती जो है इसकी दो नदियाँ, मतलब इसकी सहायक नदियाँ। देखिए कावेरी नदी का उद्गम कहाँ? ब्रह्मगिरी चोटी है। वैगई नदी कंडन माणिक्यूर पश्चिमी घाट मदुरै के समीप निकलती है। कृष्णा जो है महाबलेश्वर से निकलती है। ब्रह्माणी नदी दुधवा पहाड़ी से निकलती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना में नहीं मिलती है? तो वो है सोन नदी। आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। सोन नदी जो होती है वो यमुना में नहीं मिलती, ये गंगा के समानांतर बहती हुई प्रयागराज में जो है गंगा में मिल जाती है। अगला प्रश्न, नर्मदा के अतिरिक्त कौन सी दूसरी नदी अमरकंटक से निकलती है? तो वो हो जाएगा सोन नदी। आंसर डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, जिसको हम सुवर्ण सुवर्ण नदी भी कहते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन बताना है कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है। तो कावेरी नदी मैसूर के पठार से होकर निकलती है, ताप्ती नदी जो है बैतूल के पठार से बहती है और सोन नदी पेंड्रा का पठार है जो कि गलत है, ठीक है। गोदावरी त्र्यंबक के पठार से निकलती है। तो आपका आंसर इसमें हो जाएगा सी पार्ट। अब इसमें अगर हम बात करें सोन नदी का उद्गम स्थल जो है अमरकंटक की पहाड़ी से होता है। पेंड्रा की पठार जो है ये छत्तीसगढ़ के उत्तर पश्चिम में स्थित है, जहाँ से सोन नदी नहीं निकलती है। काबनी, हेमवती और अमरावती कौन सी नदी इसकी सहायक नदी है इनमें से? तो वो कावेरी नदी की सहायक नदी है। आंसर इसका सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। कावेरी नदी जो है कर्नाटक के कुर्ग जिले के ब्रह्मगिरी से निकलकर 800 किलोमीटर लंबी तथा इक्यासी हज़ार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में बहती है और इनका सर्वाधिक अपवाह क्षेत्र जो है तमिलनाडु में स्थित है। इनकी प्रमुख सहायक नदियों में हेमवती, कावनी, अमरावती, लोकपावनी, सिमसा, लक्ष्मण तीर्थ, सुवर्णवती, भवानी है, ठीक है। यह नदी शिव समुद्रम नामक प्रसिद्ध जलप्रपात भी बनाती है। वो नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारत में नहीं है इनमें से? तो वो हो जाएगी सतलुज नदी, ठीक है। सतलुज नदी उत्तर दक्षिण पश्चिम समुद्र तिब्बत में जो है समुद्र तल से लगभग चार हज़ार पाँच सौ पचपन की ऊंचाई पर मानसरोवर के निकट राकसताल झील जो कि तिब्बत में वहाँ से निकलती है, ठीक है। उत्तर भारत में बहने वाली ये सदीना सदानीरा नदी है। इस नदी की लंबाई पंजाब में बहने वाली पांच नदियों में सबसे अधिक है। हिमाचल के भाखड़ा में इस नदी पर भाखड़ा नाल बनाया ना, भाखड़ा बांध बनाया गया है और बांध के पीछे एक विशाल गोविंद सागर जलाशय भी बनाया गया है, ठीक है। ब्यास नदी की बात करें तो हरके बैराज में ब्यास नदी जो कि उद्गम स्थल है हिमाचल प्रदेश के रोहतांग दर्रे से सतलज से मिलती है, जहां से दक्षिण पश्चिम की ओर मुड़कर भारत पाक की सीमा का निर्धारण करती है और यहीं से इंदिरा गांधी नहर निकाली गई है। चीनाब नदी की बात करें तो इसको चंद्रभागा नदी भी कहते हैं। यह चंद्र एवं भागा नामक दो सरिताओं से मिलकर बनती है और इसका उद्गम बड़ा लाचा दर्रा हिमाचल प्रदेश से होता है। रावी नदी कांगड़ा जिले से रोहतांग दर्रे के समीप से निकलती है, ठीक है। सबसे छोटी नदी इनमें से कौन सी है? तो वो हो जाएगी सोन नदी। आंसर डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। कृष्णा नदी की लंबाई चौदह सौ एक किलोमीटर है। नर्मदा नदी की लंबाई तेरह सौ दो बारह किलोमीटर है और कावेरी नदी की लंबाई जिसको दक्षिणी गंगा कहते हैं ये जो है आठ सौ किलोमीटर इसकी लंबाई है। सोन नदी की लंबाई सात सौ चौरासी किलोमीटर है। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो हो जाएगी गंगा, ठीक है। दो हज़ार पाँच सौ पच्चीस किलोमीटर इसकी लंबाई है। आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का रूर किस नदी बेसिन को कहा जाता है? तो इसमें से जो भारत का रूर है वो अगर हम देखेंगे तो कौन सी नदी हो जाएगा ये बताना है, ठीक है।
तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए पार्ट, दामोदर नदी को कहते हैं। आंसर इसका क्या हो जाएगा? ए पार्ट, ठीक है। दामोदर नदी बेसिन को जो है कोयले की उपलब्धता के कारण भारत का रूर कहा जाता है। अब दामोदर नदी छोटा नागपुर पठार के पहाड़ियों से 610 किलोमीटर की ऊंचाई से निकलकर लगभग 290 किलोमीटर झारखंड में प्रवाहित होने के बाद पश्चिम बंगाल में प्रवेश करके 240 किलोमीटर प्रवाहित होकर हुगली नदी में मिलती है। पहले दामोदर नदी अपने बाढ़ के लिए कुख्यात थी, जिसके कारण इसे बंगाल का शोक भी कहा जाता था। निम्नलिखित में से कौन सी नदी थार रेगिस्तान से होकर बहती है? तो वो नदी है लूनी नदी। आंसर इसका क्या हो जाएगा? सी पार्ट, ठीक है। ये एकमात्र भारत की अंतर्वाही नदी, अंतर्वाही नदी माने कि स्थल से बहकर चलती है और स्थल में ही समा जाती है, ये समुद्र में नहीं मिल पाती या कोई नदी में नहीं मिलती, तो उसको हम क्या कहते हैं? अंतर्वाही नदी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का त्रिवेणी संगम निम्नलिखित नदियों में से किस के संगम के स्थान, किस संगम का स्थान है ये बताना, ठीक है। तो त्रिवेणी संगम की बात करें तो गंगा यमुना सरस्वती नदी मिलती है, उसको त्रिवेणी कहते हैं, तो आंसर इसका बी पार्ट करेक्ट है, जो कि इलाहाबाद में मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस नदी की लंबाई जो है दो सौ नौ, दो हज़ार नौ सौ किलोमीटर है। यह तिब्बत के चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से शुरू होती है। यहाँ इसे तांगसोपो सांगपो नदी सांगपो कहा जाता है और दिहांग नाम से भारतीय क्षेत्र अरुणाचल में प्रवेश करती है। इसकी महत्वपूर्ण सहायक उपनदी सुबनसिरी, कामेंग, धनसिरी, मानस और तीस्ता है। नदी का नाम क्या है बताना। तो ये सारी बातें ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में कही गई हैं। आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से किस नदी का समागम अब अरब सागर में है? इनमें से कौन किस नदी का समागम अरब सागर में है? तो वो नदी है नर्मदा नदी, जिसका समागम कहाँ? ये अरब सागर में गिरती है, नर्मदा नदी, ठीक है। इसकी लंबाई 1312 किलोमीटर है। यह विंध्याचल पर्वत की श्रेणियों से स्थित अमरकंटक नामक स्थान से निकलती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सी नदी भारत में पश्चिम दिशा में बहने वाली नदी नहीं है? तो इनमें से अगर देखा जाए तो कृष्णा नदी नहीं होगी, बाकी नर्मदा, साबरमती, लूनी नदियाँ सब पश्चिम क्षेत्र में बहती हैं, पश्चिम दिशा में बहती हैं। प्रथम तीन महत्वपूर्ण नदियों का स्रोत हिमालय की स्थित मानसरोवर झील के निकट है, बताओ कौन सी नदियां हैं? तो वह है ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंध। इन तीनों के बारे में बातें हो चुकी हैं, तो आंसर इसका बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। दक्षिण भारत की नदियां प्रमुख रूप से निम्न में से कौन सा अपवाह तंत्र रखती हैं? तो ये सभी वृक्षनुमा अपवाह तंत्र रखती हैं, तो आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और अगर हम बात करें तो गंगा या ब्रह्मा ब्रह्मपुत्र, सतलज ये नदियाँ पूर्ववर्ती अपवाह प्रारूप का अनुसरण करती हैं। नदी के प्रवाह को मापने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? तो ये करते हैं क्यूसेक का, आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, क्यूसेक मीटर का प्रयोग किया जाता है। गोदावरी नदी महाराष्ट्र के किस जिले में पश्चिमी घाट के ढलानों से निकलती है? तो यह निकलती है नासिक जिले से, आंसर इसका डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब क्वेश्चन इसमें नदी घाटी परियोजनाओं से है, उसको देख लेते हैं। निम्न में से किस नदी को जो है बिहार का शोक कहते हैं? तो वो है कोसी नदी। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है क्योंकि ये बहुत बाढ़ लाती थी। अगला क्वेश्चन, पोंग बांध किस राज्य में ब्यास नदी पर बनाया गया है? तो ये बनाया गया हिमाचल प्रदेश में, आंसर इसका पार्ट हो जाएगा, ठीक है। ब्यास नदी पर बना हुआ है और इसे महाराणा प्रताप सागर नाम भी दिया गया है। दुलहस्ती परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये चिनाब नदी पर स्थित है, आंसर इसका जो हो जाएगा ए पार्ट हो जाएगा। जम्मू कश्मीर में किश्तवाड़ जिले में चिनाब नदी पर यह स्थित है, ठीक है। नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना है? तो नागार्जुन सागर बांध की अगर हम बात करेंगे तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर इसका हो जाएगा बी पार्ट, कृष्णा नदी पर बना नागार्जुन सागर, ठीक है। नागार्जुन सागर बांध जो है कृष्णा नदी पर बना है। पोलावरम सिंचाई परियोजना गोदावरी नदी पर, और रामगंगा परियोजना जो है ये कहाँ पर बना है? रामगंगा नदी गंगा की सहायक नदी है जो कि शिव समुद्रम परियोजना कावेरी नदी पर निर्माण है। उकाई बांध भारत के किस राज्य में स्थित, किस राज्य में जो है ये उस राज्य का दूसरा सबसे बड़ा बांध है? तो ये गुजरात राज्य में है, तो इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये ताप्ती नदी पर गुजरात के सूरत जिले में बनाया गया है। सरदार सरोवर बांध गुजरात का सबसे बड़ा और देश का दूसरा सबसे बड़ा बांध है, ठीक है। अगला प्रश्न, तमिलनाडु में किस जिले में कल कल्लनई के नाम से जाना जाने वाला ग्रैंड एनिकट बांध जो जो कि सबसे पुराने बांधों में से एक है, कहाँ पर स्थित है? तो ये तिरुचिरापल्ली में स्थित है। आंसर इसका क्या हो जाएगा? बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। कल्लनई एक प्राचीन बांध है जो भारत में तमिलनाडु के तंजावुर जिले में कावेरी नदी पर बनाया गया है। तिरुचिरापल्ली से 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित बांध का निर्माण मूल रूप से चोल राजा करिकाल के द्वारा कराया गया था। भाखड़ा बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो यह सतलज नदी पर है स्थित है। आंसर इसका सी पार्ट हो जाएगा। और यह हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले में सतलज नदी पर बनाया गया है, ठीक है। भारत में सबसे लंबा बांध कौन सा है इनमें से तो बताना है, तो वो कौन सा है? तो वो हो जाएगा हीराकुंड बांध। Answer B C part correct हो जाएगा। यह उन्नीस सौ उनतालीस में ओडिशा के संबलपुर जिले में महानदी पर जो है निर्माण किया गया हीराकुंड बांध, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुंडलकुलम परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है तमिलनाडु में स्थित है, तमिलनाडु राज्य में, और ये एक नाभिकीय परियोजना है। 2001 में इसकी स्टार्टिंग हुई थी, इसे 2013 में पूर्ण किया गया था, ठीक है। श्री शैलम बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो यह कृष्णा नदी पर है। आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। श्री शैलम बांध कृष्णा नदी पर कुरनूल जिला आंध्र प्रदेश और महबूब नगर तेलंगाना जिलों के मध्य स्थित है। यह भारत का द्वितीय सर्वाधिक क्षमता वाला जल विद्युत उत्पादक केंद्र है। पैठन जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो पैठन जल विद्युत परियोजना जो है ये महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। आंसर इसका हो जाएगा डी पार्ट, ठीक है। अगला प्रश्न, चमेरा बांध किस नदी पर बनाया गया? तो चमेरा बांध रावी नदी पर है। आंसर इसका क्या हो जाएगा? बी पार्ट हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश में स्थित है। भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा बांध हैं? तो वो राज्य का नाम क्या है? महाराष्ट्र। आंसर इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। महाराष्ट्र में अट्ठारह सौ से ज़्यादा बांध बनाए गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है इनमें से? तो वो हो जाएगा टिहरी बांध। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। ये सबसे ऊंचा और विश्व का पांचवा सबसे ऊंचा बांध है। इसकी ऊंचाई दो सौ इकसठ मीटर है। ये भागीरथी और भिलांगना नदी के संगम पर उत्तराखंड के टिहरी जिले में बनाया गया है। इसको हम स्वामी रामतीर्थ सागर बांध भी कहते हैं। कंडक सिंचाई योजना परियोजना किन प्रदेशों का संयुक्त जो है एक प्रयास है? तो ये जो है उत्तर प्रदेश और बिहार का संयुक्त प्रयास है। तो आंसर इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कुल सिंचाई का 45 परसेंट और घरेलू पानी का कितना परसेंट भूजल रिजर्व से आता है? तो वो होता है 80 परसेंट। आंसर इसका डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अब जलवायु से संबंधित क्वेश्चन देखते हैं। भारत की जलवायु को कौन सी जलवायु कहा जाता है? तो भारत में जलवायु अगर देखें तो मानसूनी जलवायु पाया जाता है। आंसर इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। भारत में कौन सी जलवायु है? मानसूनी जलवायु है। और भारत का प्रभाव जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में लगभग 20 डिग्री उत्तर और 20 डिग्री दक्षिण के बीच रहता है। मानसून का समय जून के प्रारंभ से लेकर मध्य सितंबर तक जो है 100 से 120 दिनों तक के बीच होता है। मानसून के आगमन के समय सामान्य वर्षा में अचानक वृद्धि हो जाती है और लगातार कई दिनों तक यह जारी रहती है। ग्रीष्मकाल में उत्तरी मैदानों में बहने वाली पवन क्या कहलाती है? तो उसको हम कहते हैं लू, ठीक है। भारत में क्या कहते हैं? लू कहते हैं। आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भारत में अक्टूबर की गर्मी का मुख्य कारण क्या है? तो ये होता है उच्च आर्द्रता से जुड़ा उच्च तापमान होता है जो अक्टूबर में गर्मी का कारण बनता है। तो राइट आंसर इसका बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस कारण से कारण निम्नलिखित में किस कारक के कारण भारतीय उपमहाद्वीप में मध्य एशिया की तुलना में अपेक्षाकृत हल्की सर्दियां होती हैं? तो वो होता है हिमालय में। आंसर सी ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। हिमालय जो है मध्य एशिया से आने वाली ठंडी हवाओं को भारतीय उपमहाद्वीप में प्रवेश करने से रोकता है। इन पर्वतों के कारण ही भारतीय उपमहाद्वीप मध्य एशिया की तुलना में अपेक्षाकृत हल्की सर्दियां अनुभव करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का निम्नलिखित में से कौन सा स्थान अति विषम प्रकार की जलवायु का अनुभव करता है? तो हो जाएगा दिल्ली। आंसर इसका सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है, दिल्ली। सर्दियों के मौसम में कौन आ, सर्दियों के मौसम के दौरान उत्तर पूर्वी कहाँ पर जो है देश भर हावी रहती, कौन सी हवा जो है देश भर भर हावी रहती है और वह भूमि से जो है समुद्र की ओर बहती है और इसलिए देश के अधिकांश भाग के लिए जो है एक शुष्क मौसम बनती है। तो वह व्यापारिक पवनें होती हैं। आंसर इसका सी ऑप्शन से हो जाएगा, ठीक है, व्यापारिक पवनें। अगला प्रश्न है, भारतीय कौन से भारतीय उपमहाद्वीप दक्षिण अमेरिका के उत्तर पूर्वी भाग और उत्तरी ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, कौन सी जलवायु? तो वो है उष्णकटिबंधीय मानसून जलवायु पाया जाता है। आंसर ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उष्णकटिबंधीय मानसून जलवायु जो है भारतीय उपमहाद्वीप दक्षिण अमेरिका के उत्तर पूर्वी भाग और उत्तरी ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। वस्तुतः उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में अर्थात कर्क रेखा से मध्य मकर रेखा के मध्य उष्णकटिबंधीय आर्द्र जलवायु का विकास हुआ है। कर्क और मकर रेखा के मध्य विभिन्न अक्षांशों पर वर्ष भर जो है सूर्य की किरणों के लंबवत पड़ने के कारण अंतर उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र यानी कि I T C Z inter tropical convergence zone की उपस्थिति इस प्रकार की जलवायु को उद्र और आर्द्र, उष्ण और आर्द्र बना देती है। सलाल पन बिजली योजना जो है निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? तो ये चिनाब नदी पर स्थित है। आंसर सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। कुछ परियोजनाएं हैं, देख लेते हैं। ब्यास परियोजना ब्यास नदी पर स्थित है। रंजित सागर बांध रावी नदी पर, सलाल बिजली परियोजना चिनाब नदी पर, तुलबुल परियोजना झेलम नदी पर, दुलहस्ती परियोजना चिनाब नदी पर और बगलिहार परियोजना चिनाब नदी पर। भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में निम्नलिखित में से किस एक के कारण शीतकाल के दौरान वर्षा होती है? तो वो पश्चिमी विक्षोभ के कारण होता है। आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, पश्चिमी विक्षोभ। अगला प्रश्न देखते हैं। भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा निम्नलिखित में से कौन से है, इनमें से बताना है, तो वो हो जाएगा दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व इसकी दिशा होती है, तो आंसर डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर बहती है और शीतकाल में इसकी दिशा जो है उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर होती है। भारत में बानवे परसेंट वर्षा दक्षिण पश्चिम मानसून से प्राप्त होती है। ग्रीष्म ऋतु में भारत में उच्च तापमान के कारण उत्तर पश्चिम भारत में निम्न दाब की स्थिति बनती है, जिस कारण दक्षिण पश्चिम मानसून हवाएं भारत में प्रवेश करती हैं। दक्षिण पश्चिम मानसून सर्वप्रथम भारत के केरल राज्य में प्रवेश करता है, जिसे यहाँ मानसून विस्फोट के नाम से जाना जाता है।
पश्चिमी विक्षोभ जिस कारण उत्तर पश्चिमी भारत में जो है बारिश होती है उसका उत्पत्ति स्थल है, तो वो भूमध्य सागर है। आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। भारत में कितनी फसलें ऋतुएं पाई जाती हैं? तो टोटल तीन पाई जाती हैं, जिसको हम क्या कह सकते हैं, रबी, खरीफ और जायद की फसल कहते हैं। रबी की फसल क्या क्या है? तो गेहूँ, जो चना, मटर, सरसों आदि होते हैं, जो कि जाड़े के मौसम में प्रारंभ होता है और गर्मी के प्रारंभ में इसको काट लिया जाता है। और खरीफ के मौसम में धान, ज्वार, बाजरा, मक्का आता है, जिसे जून जुलाई में बोते हैं, अक्टूबर नवंबर में काट लेते हैं। जायद की फसलों में खासकर सब्जी वाली और सलाद वाली चीज़ें आती हैं, जैसे करेला, ककड़ी, तरबूज, ये सब आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की उच्चतम वार्षिक वर्षा कहाँ पर दर्ज की गई है? तो ये मासिनराम मेघालय में दर्ज किया गया है। आंसर इसका हो जाएगा सी पार्ट करेक्ट। उस दिन को उस दिन को वर्षा दिन माना जाता है जिस दिन कितने सेंटीमीटर मिलीमीटर वर्षा होती है, तो ढाई मिलीमीटर होती है। तो आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। मरुस्थलीय मिट्टी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? देखिए, यह मूल रूप से रेतीली मिट्टी है तो, तो सही है, ठीक है। इसमें नमी की मात्रा को बरकरार रखता है, गलत। मरुस्थलीय मिट्टी जो रेतीली वाली होती है नमी नहीं रहती है। ये रंग में हल्की होती है, भी सही है, और इसमें नमक की मात्रा अधिक होती है, ये भी सही है। तो आपका राइट आंसर जो होगा वो बी पार्ट सही हो जाएगा। ये मरुस्थलीय मिट्टी के बारे में बातें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुष्क मृदा यानी कि जिसे ठोस अथवा छिद्र तथा छिद्र दोनों शामिल हैं का एक इकाई आयतन द्रव्यभार क्या कहलाता है? तो उसको हम कहते हैं स्थूल घनत्व। आंसर इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। शुष्क मृदा का एक इकाई आयतन द्रव्यभार स्थूल घनत्व कहलाता है। भूमि उपयोग और मिट्टी प्रबंधन प्रथाओं के जवाब में मिट्टी की सघनता की स्थिति को चिन्हित करने के लिए एक थोक घनत्व का नियमित रूप से मूल्यांकन किया जाता है। मिट्टी का थोक घनत्व मिट्टी की एक निश्चित मात्रा के द्रव्यमान या वजन को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक संसाधन के रूप में मिट्टी के कटाव और ह्रास को मिट्टी के संबंध में प्रमुख खतरा बन माना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प मिट्टी के संरक्षण का सर्वोत्तम उपाय नहीं है इनमें से? तो इसका आंसर हो जाएगा सी पार्ट, बारिश के पानी में बह जाना ये सर्वोत्तम उपाय नहीं होता, आंसर सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। खादर और बांगर निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी है? तो ये दोनों अगर हम बात करेंगे तो जलोढ़ मिट्टी है, ये दोनों उपजाऊ मिट्टी होती है, तो आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी को जलोढ़ मिट्टी कहते हैं और इस मिट्टी में पोटास की अधिकता होती है मात्रा, लेकिन इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं ह्यूमस की कमी होती है। यह भारत की सबसे उपजाऊ मृदा है। पुराने जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहते हैं, नई जलोढ़ मिट्टी को खादर कहते हैं। जलोढ़ मिट्टी की उर्वरता की दृष्टि से धान, गेहूँ, मक्का, तिलहन, दलहन आदि फसलों की अच्छी के लिए जो है अच्छी मानी जाती है। भारत के कोई कोई क्षेत्रों में लाल मिट्टी पाई जाती है। मिट्टी के लाल रंग होने का मुख्य कारण क्या है? तो वो होता है फेरस ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण। आंसर सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। लाल मिट्टी का जमाव पठारी क्षेत्रों में पाया जाता है, जिसमें धातुओं मुख्यतः सिलिका और आयरन की अधिकता होती है, जो ऑक्सीकृत होने के पश्चात लाल रंग में परिवर्तित हो जाती हैं। जलयोजित रूप में यह मिट्टी पीली दिखाई देती है और यह मिट्टी छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक तथा तमिलनाडु में पाई जाती है। यह मिट्टी कपास, दाल, गेहूँ, मोटे अनाज उत्पादन के लिए उपयुक्त होता है। टेरा रोसा शब्द का क्या अर्थ होता है? टेरा रोसा मीन्स इसको लाल मिट्टी कहते हैं। आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। यह एक प्रकार से लाल क्ले मृदा है जिसको चूना और पत्थर के अवशेष से प्राप्त की जाती है।
तेज हवा द्वारा किस प्रकार की मिट्टी उड़ाकर उड़कर जो है आती है और जमा हो जाती है? तो वो मिट्टी है बलुई मिट्टी। आंसर डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। लहरदार भूमि और रतीली मिट्टी की सिंचाई के लिए उपयुक्त विधि कौन सी है? तो वो होता है फव्वारा, ठीक है। फव्वारा जो होती है लहरदार भूमि और रेतीली मिट्टी की सिंचाई के लिए उपयुक्त विधि होती है, तो आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में काली मृदा यानी कि काली मिट्टी जो है पाई जाती है इनमें से, ठीक है। काली मिट्टी की अगर हम बात करें तो वो बहुत ही उपजाऊ मिट्टी, क्या कह सकते हैं कि कपाल कपास की खेती के लिए बहुत ही उपयुक्त अच्छी मिट्टी मानी जाती है। और इसमें से अगर देखा जाए तो गुजरात में सबसे ज़्यादा इसकी जो है क्या पाई जाती है, इनमें से पाई जाती है, ठीक है। काली मिट्टा जो मिट्टी जो है दक्कन के पठार में अधिकतर भाग में पाई जाती है और ये सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में पाई जाती है, गुजरात में, तमिलनाडु में मुख्य रूप से पाई जाती है। गोदावरी और कृष्णा नदियों के ऊपरी भागों के दक्कन के पठार के उत्तरी पश्चिमी भाग में काली गहरी काली मृदा पाई जाती है और इस मृदा को जो है रेगुर कहा जाता है या फिर कपास वाली काली मिट्टी भी कहते हैं। इस मिट्टी में जल धारण करने की क्षमता सर्वाधिक होती है। रासायनिक दृष्टिकोण से इस मृदा में चूना, लोहा, मैग्नीशियम, एल्यूमिना, पोटास की काफ़ी मात्रा पाई जाती है, लेकिन इसमें फास्फोरस, नाइट्रोजन, सूक्ष्म यानी कि जैव पदार्थों की कमी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी मिट्टी भारत में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है? तो वो है जलोढ़ मिट्टी। आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। जलोढ़ मिट्टी में दो है, एक खादर एक बांगर, और ये सर्वाधिक चालीस परसेंट लगभग इसका है क्षेत्रफल अगर देखा जाए पूरे भारत में। मिट्टी उत्तर के विस्तृत मैदान तथा प्रायद्वीपीय भारत के तटीय मैदानों में भी मिलती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि है? तो वो है राजस्थान में। आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, सागौन के जंगल भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में पाए जाते हैं? तो इनमें से हो जाएगा मध्य प्रदेश। ये मध्य प्रदेश राज्य में पाया जाता है। और सागौन की अगर हम बात करें तो भारत और दक्षिण पूर्व एशिया के सबसे महत्वपूर्ण लकड़ी के पेड़ों में से एक है और ये जो है एमपी में पाया जाता है, ठीक है, महाराष्ट्र में इसके अलावा पाया जाता है। और जहाँ पे पतझड़ वन होते हैं, महाराष्ट्र, कर्नाटक हुआ, तमिलनाडु हुआ, केरल हुआ, ठीक है, आंध्र प्रदेश है। और ये जो है पर्णपाती यानी कि पतझड़ी वन जंगलों में अधिकतर पाए जाते हैं। तो करेक्ट आंसर इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दक्षिण पश्चिम बंगाल तो सॉरी दक्षिण पश्चिम पंजाब, हरियाणा, राजस्थान के अर्ध शुष्क क्षेत्रों में किस प्रकार के वन होते हैं? तो यहाँ पे जो होता है वो उष्णकटिबंधीय कंटक यानी कि कटीले वन जिसको कहते हैं, कंटक मीन्स कांटेदार यानी कि कटीले वन। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, उष्णकटिबंधीय कटीले वन, ठीक है, जो कि राजस्थान है, हरियाणा है, पंजाब है, यहाँ पे शुष्क क्षेत्रों में कटीले वन पाए जाते हैं। तो आंसर इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब ये जो है जहाँ पर अगर हम बात करें तो उष्णकटिबंधीय कटीले वन जो होते हैं, यहाँ पे क्या होती है, वर्षा 50 सेंटीमीटर से भी कम होती है। ये वन जो है दक्षिण पश्चिमी पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के अर्ध शुष्क क्षेत्र में पाए जाते हैं। इनमें कई प्रकार की घास और झाड़ियाँ शामिल हैं। अगर हम देखें तो इसमें बबूल, बेर, खजूर, खैर, नीम और खेजरी तथा पलाश आदि जो है यहाँ पे पेड़ पौधे उगाए जाते हैं, ठीक है, उगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है, सागौन, साल, शीशम, हुर्रा, महुआ, आंवला, सेमल, कुसुम, चंदन आदि जो है किसकी प्रमुख प्रजातियां हैं, यानी किस वन की? तो ये सारी की सारी उष्णकटिबंधीय पर्णपाती यानी कि पतझड़ी वन की प्रजातियां हैं। आंसर इसका पार्ट हो जाएगा, ठीक है, जिसके पत्ते क्या होते हैं कि बसंत ऋतु में गिर जाते हैं। तो ये सब सारी जो पेड़ पौधे हैं ये सब उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन की प्रमुख प्रजातियां हैं। ये वन जो है भारतवर्ष में बहुतायत में पाए जाते हैं, कि सबसे ज़्यादा पाया जाता है। इन्हें मानसूनी वन भी कहते हैं। ये उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ सत्तर से लेकर दो सौ सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। और जल उपलब्धता के आधार पर जो है इन वनों को आर्द्र तथा शुष्क पर्णपाती वनों में विभाजित किया जाता है। आर्द्र पर्णपाती वन सौ से दो सौ सेंटीमीटर की वर्षा वाले क्षेत्र में होते हैं और शुष्क पर्णपाती वन सत्तर से सौ सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है I S F R दो हज़ार इक्कीस के अनुसार, यानी कि भारतीय वन रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में वन क्षेत्र में अधिकतम वृद्धि देखी गई है? तो इनमें से अगर देखेंगे तो आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा वृद्धि देखी गई है, ठीक है। छः सौ सैंतालीस वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है। इसके बाद दूसरे नंबर पर तेलंगाना है। तो आपका आंसर इसमें डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। ये सत्रहवीं जो है वन का ये रिपोर्ट था, सत्रहवीं रिपोर्ट थी, ठीक है, जनवरी दो हज़ार इक्कीस में जो है जारी हुई थी। और इसमें सबसे ज़्यादा आंध्र प्रदेश में हुई थी, इसके बाद तेलंगाना में, फिर उड़ीसा में तीसरे नंबर पर आता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश में देश का सबसे बड़ा वन क्षेत्र भी पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन में वनस्पति की परत जो निम्न वितान के ठीक नीचे होती है उसको हम क्या कहते हैं? तो उसको हम कहते हैं श्रब लेयर। आंसर इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, श्रब लेयर, ठीक है। वन में जो वनस्पति होती है निम्न वितान के ठीक नीचे की परत, वो श्रब लेयर यानी कि झाड़ी की परत कहलाती है। श्रब लेयर में मुख्य रूप से परिपक्व झाड़ियाँ होती हैं। इनमें एक छोटी वनस्पति होती है जो वन वन तल से ऊंचाई में एक से दो मीटर से बीच होती है। कैनोपी क्या होती है? तो ये ऊंचे वृक्षों की सबसे ऊपर की शाखाएं और पत्तियां जो वन के भूमि पर छत का कार्य करती हैं उन्हें कैनोपी कहा जाता है, ठीक है। हर्ब लेयर क्या बात, अगर बात करें तो वन में वनस्पति की वह परत जो झाड़ी की परत के ठीक नीचे होती है उसको हर्ब लेयर कहते हैं। तो ये चीज़ें याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन विशेष रूप से लाल पांडा के लिए राष्ट्रीय उद्यानों में से एक है? तो वो है खांगचेनजोंगा राष्ट्रीय उद्यान, जहाँ पे ये लाल पांडा पाया जाता है। ये जो है ये इसके लिए जो है फेमस उद्यान है लाल पांडा के लिए। तो आंसर इसका हो जाएगा सी पार्ट, ठीक है। और यह उद्यान सिक्किम में पड़ता है, राष्ट्रीय उद्यान। लाल पांडा जो सिक्किम का राज्य पशु भी है। और अगर हम देखें तो नवेगांव राष्ट्रीय उद्यान ये महाराष्ट्र में है, पापीकोंडा आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन भारत की सबसे भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है इनमें से? तो वो हो जाएगा हेमिस राष्ट्रीय उद्यान, आंसर बी पार्ट हो जाएगा, हेमिस राष्ट्रीय उद्यान। हेमिस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो ये लद्दाख में पड़ता है, ठीक है। और इसका अगर क्षेत्रफल की बात करेंगे तो तीन हज़ार पाँच सौ पचास वर्ग किलोमीटर, जो कि सबसे बड़ा है। और सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में सबसे पहला फर्स्ट यानी कि उन्नीस सौ छत्तीस में सबसे पहला ये राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया था। और गिर जो है राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ पर है? गुजरात में। गिर जो है एशियाई शेर के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में टाइगर रिजर्व नहीं है इनमें से? तो इनमें से बताना है भारत में टाइगर रिजर्व कौन सा नहीं है, ठीक है।
तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कौन सा इसमें से भारत, भारत में जो है टाइगर रिजर्व नहीं इनमें से? तो इसका आंसर हो जाएगा डी पार्ट, दाचीगाम। काजीरंगा, कान्हा, पेरियार ये सब टाइगर रिजर्व है, जबकि दाचीगाम जो है ये क्या है, भारत में टाइगर रिजर्व नहीं है। ठीक है, अब दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान की अगर हम बात करें तो ये जो है हंगुल या कश्मीर टैग स्टैग आरक्षित क्षेत्र है जो कि जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। वर्तमान में भारत में तिरपन टाइगर रिजर्व है। रानीपुर टाइगर रिजर्व जो है भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है और यह उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले में स्थित है और रानीपुर में स्थित है। ठीक है, काजीरंगा कहाँ पर है? असम में। कान्हा नेशनल पार्क ये मध्य प्रदेश और पेरियार नेशनल पार्क केरल में है। अगला प्रश्न देखते हैं, विभिन्न स्तरों पर रहने वाली भिन्न प्रजातियों के ऊर्ध्वाधर वितरण को क्या कहा जाता है? तो उनको हम कहते हैं स्तर विन्यास। आंसर इसका डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, स्तर विन्यास। और उदाहरण के लिए अगर हम बात करें तो एक जंगल में वृक्ष सर्वोपरि ऊर्ध्वाधर स्तर, झाड़ियाँ द्वितीयक स्तर तथा जड़ी बूटियाँ एवं घास जो होते हैं निचले धरातलीय स्तर पर रहते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा इसमें रुई के समान दिखते हैं और वह आमतौर पर 4000 से 7000 मीटर की ऊंचाई पर बनते हैं? तो वो होता है कपासी मेघ। आंसर डी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, कपासी मेघ जो होते हैं वो चार हज़ार चार हज़ार से लेकर सात हज़ार मीटर की ऊंचाई पर ये रहते हैं। ठीक है, बादल। और ये जो है रुई मेघ जो है रुई के समान दिखते हैं। और इनके अगर हम बात करें तो ये दो प्रकार होते हैं। एक होता है स्वच्छ मौसम के सूचक जो श्वेत रंग के छोटे छोटे मेघ के टुकड़े होते हैं, और अधिक ऊंचे मेघ जो कपासी वर्षा अथवा या झंझा झंझावतीय मेघों से जो है विकसित होते हैं। तो पच्छा मेघ की बात करें तो ये वायुमंडल में सबसे अधिक महंगाई सबसे अधिक ऊंचाई पर पाए जाने वाले इन मेघों की रचना हिमकणों से होती है। और स्तरीय मेघ जो होते हैं धरातल से थोड़ी ऊंचाई पर कोहरे की भांति जो है आकाश में को ढक लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, जहाँ ऋतु के अनुसार पेड़ों से पत्तियाँ झड़ जाती हैं उनको क्या कहते हैं? तो उनको हम कहते हैं पर्णपाती वन। ठीक है, पतझड़ी वन, पर्णपाती वन या उष्णकटिबंधीय पतझड़ या फिर पर्णपाती वन कहा जाता है। तो आंसर इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, और सबसे ज़्यादा यही वन जो है भारत में भी मिलता है बहुतायत में। ठीक है, इन्हें मानसूनी वन भी कहा जाता है। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और उत्तर प्रदेश कुछ क्षेत्रों में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, वनखंड एक प्रमुख पर्यावरण संसाधन है, भारत का कितना भू क्षेत्रफल जो है वन क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो टोटल पच्चीस परसेंट आता है। आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिनसर का जंगल भारत के किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो ये उत्तराखंड में स्थित है। आंसर इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, बिनसर उत्तराखंड के अल्मोड़ा के लगभग छब्बीस किलोमीटर दूरी पर स्थित है और इसे जो है वन्यजीव अभ्यारण्य बना दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन विभाग के सर्वेक्षण के मुताबिक भारत का वास्तविक वन कवर भौगोलिक क्षेत्र का कितना परसेंट है? तो टोटल इक्कीस दशमलव फाइव फोर परसेंट है। ये देखिए, ये जो बताया गया ये 2019 का डाटा बताया गया, ठीक है, 2019 वाला डाटा बताया गया। लेकिन अगर हम 2021 के डाटा की बात करेंगे वन रिपोर्ट के, तो कुल वन और वृक्षों का आवरण देश के भौगोलिक क्षेत्र का चौबीस दशमलव सिक्स टू परसेंट है, जिसमें वन क्षेत्र की अगर हम बात करेंगे तो आ, सात लाख तेरह हज़ार सात सौ नवासी वर्ग किलोमीटर है और देश के कुल भौगोलिक क्षेत्र का जो कि इक्कीस दशमलव इकहत्तर परसेंट आता है और दो हज़ार उन्नीस में ये इक्कीस सड़सठ परसेंट से अधिक है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में वन क्षेत्र सबसे सर्वाधिक है? तो वो हो जाएगा मध्य प्रदेश। आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट। ठीक है, वन की बात करेंगे तो 2021 में भी जो है मध्य प्रदेश का ही प्रथम स्थान है। अगला प्रश्न, भारत में निम्नलिखित में से कौन किस प्रकार के वन का सबसे बड़ा क्षेत्र है? तो इनमें से अगर देखा जाए तो उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती वन है। आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, भारत में उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन सर्वाधिक पाए जाते हैं, जबकि दूसरे स्थान पर उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती या फिर इसको आर्द्र को हम नम कहते हैं पाए जाते हैं। अब अगर हम इसमें देखें तो शुष्क पर्णपाती का नाम दिया गया नहीं था, तो इसलिए आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कृषि एवं पशुपालन से है। पहला क्वेश्चन है, किस फसल की खेती के लिए जलाक्रांत की आवश्यकता होती है? तो जलाक्रांत किसमें किया जाता है, यानी कि जल को भर के किस खेती को की जाती है, तो वो होता है चावल। धान की खेती को करते हैं, धान को जल में भर के जो है लगाया जाता है। तो आपका आंसर इसमें क्या हो जाएगा? आंसर इसका हो जाएगा डी पार्ट, चावल की खेती। ठीक है, चावल की फसल के लिए जो है जलाक्रांत बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। और अगर देखें तो चावल की बात करें तो सबसे ज़्यादा उत्पादन पश्चिम बंगाल में होता है, दूसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश का नंबर आता है। किस भारतीय राज्य में एशिया का सबसे बड़ा लंबा सबसे लंबा द्रुत गति परीक्षण मार्ग नाइट रैक्स अनावरित हुआ? तो वो हुआ है मध्य प्रदेश में। आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, नाइट रैक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस भारतीय वैज्ञानिक ने नॉर्मन बोरलॉग के साथ सहयोग किया कि जिसकी परिणति भारत में हरित क्रांति के स्वरूप में हुई? तो वो थे एम एस स्वामीनाथन। आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, भारतीय में विश्व भारत में विश्व हरित भारत में हरित क्रांति के जनक जो है एम एस स्वामीनाथन को जाना जाता है। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत जो है उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हुई और विश्व क्रांति के जनक की अगर हम बात करें तो नॉर्मन बोरलॉग को जानते हैं। और हरित क्रांति के फलस्वरूप जो है देश में कृषि क्षेत्र में अभूतपूर्व प्रगति हुई। भारत का खाद्यान्न उत्पादन हरित क्रांति के कारण ही दो सौ तिरासी मीट्रिक टन पहुंच चुका है। ठीक है, तो इस तरीके से चीज़ें हो गई। नॉर्मन बोरलॉग को विश्व हरित क्रांति में अहम योगदान के लिए इन्हें नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य चाय का सर्वाधिक उत्पादक प्रमुख उत्पादक राज्य है, जहां चाय का कुल उत्पादन भारत के उत्पादन के लगभग तीन चौथाई के भाग के समान होता है? तो वो हो जाएगा असम और पश्चिम बंगाल। ठीक है, असम और पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा चाय उगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भारत के किस में जो है कॉफ़ी का उत्पादन सबसे अधिक होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी पार्ट, कर्नाटक। ठीक है, अगर हम बात करें तो कर्नाटक राज्य में अधिकतम इकहत्तर परसेंट और केरल में इक्कीस परसेंट और तमिलनाडु में पाँच परसेंट कॉफ़ी का उत्पादन होता है। अगला क्वेश्चन है, मौसम के दौरान जो है रबी फसल की खेती की जाती है कौन से मौसम के दौरान? तो सर्दियों के मौसम के दौरान रबी की फसल की खेती की जाती है। ठीक है, जो इनकी खेती नवंबर से अप्रैल के मध्य होती है। और इनके अगर हम बात करें तो कौन कौन से फसलें होती हैं, तो इसमें गेहूँ, जो चना, मकई, बाजरा, सौंफ, राई, मेथी, जीरा, अलसी आदि सभी रबी फसलों के अंतर्गत आती हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, चावल निम्नलिखित में से किस राज्य की एक वाणिज्यिक फसल है? तो वाणिज्यिक फसलों में जो है पंजाब का नंबर आएगा, आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, अगर हम देखें तो चीन के बाद भारत विश्व में दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है चावल के मामले में, ठीक है। तो वाणिज्यिक कृषि के अंतर्गत आधुनिक निवेशों जैसे कि अधिक पैदावार होने वाले बीजों, रासायनिक उर्वरकों, कीटनाशकों के प्रयोग से उच्च पैदावार प्राप्त की जाती है। हरियाणा और पंजाब में चावल वाणिज्यिक फसल है, परंतु उड़ीसा में जो है एक जीविका का फसल है। खेतों से मिलने वाली उपज के मामले में दुनिया भर में भारत के से कौन से स्थान पर आता है? तो वो हो जाएगा तीसरे स्थान पर। आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरित क्रांति आंदोलन कब से कब तक चला? तो ये चला था उन्नीस सौ सड़सठ से अठहत्तर तक, तो आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बारे में बात हो चुकी है। अगला प्रश्न, बागान द्वारा प्राप्त पेयजल निम्नलिखित में से कौन से इनमें से? तो वो हो जाएगा चाय। चाय को पिया जाता है ना चाय, तो आंसर इसका सी पार्ट है। चाय और काफ़ी ये सब पेय फसल कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा आधिकारिक संरचना कारक यानी इंफ्रास्ट्रक्चरल फैक्टर्स कृषि विकास के से संबंधित नहीं है इनमें से? तो वो हो जाएगा खनन, ठीक है। खनन जो है कृषि विकास संरचना से नहीं संबंधित है, तो आंसर इसका डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। व्यवसायिक उपयोग के लिए सब्जियां, फूल, फल उगाने की क्रिया के लिए निम्नलिखित में से किस शब्द का उपयोग किया जाता है? तो वो शब्द हार्टिकल्चर का आंसर इसका हो जाएगा ए पार्ट, ठीक है। हार्टिकल्चर का प्रयोग करते हैं। आर्बोरिकल्चर की बात करें तो यहाँ वृक्षों, झाड़ियों और सजावटी पौधों की खेती की जाती है, ठीक है। पिसीकल्चर में मछली के पालन का अध्ययन करते हैं और वर्मी कल्चर में केचुआ पालन का अध्ययन किया जाता है। पर्यावरणीय खेती यानी कि इको फार्मिंग को किस नाम से जाना जाता है? तो उसको हम जानते हैं जैविक खेती या फिर ऑर्गेनिक फार्मिंग, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? आंसर इसका हो जाएगा डी पार्ट। आंसर क्या हो जाएगा? डी पार्ट हो जाएगा इसका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिंचाई के निम्नलिखित तरीकों में से किसे ट्रिंकल सिंचाई के रूप में जाना जाता है? तो वो हो जाएगा इसका आंसर ए पार्ट, ठीक है। सिंचाई, छिड़काव सिंचाई इसको कहते हैं, ट्रिंकल सिंचाई को छिड़काव सिंचाई के नाम से भी जाना जाता है। सॉरी, ट्रिंकल सिंचाई को जो है हम जानते हैं ड्रिप सिंचाई के रूप में, ठीक है। तो आंसर इसका ए पार्ट हो जाएगा। सिंचाई का तरीकों में से किसे ट्रिंकल सिंचाई के रूप में जानते हैं? तो वो होता है ड्रिप सिंचाई, जो कि सी पार्ट में दिया गया, ड्रिप सिंचाई इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसमें अगर हम बात करें तो जल को धीमी गति से बूंद बूंद करके रूप में फसलों के जड़ों पर एक क्षेत्र में छोटी सी व्यास के प्लास्टिक पाइप से प्रदान किया जाता है। इस सिंचाई विधि का आविष्कार इजराइल में हुआ था। इस विधि से पानी का उपयोग बहुत कम मात्रा में होता है और यह सतह वाष्पन और भूमि रिसाव के जल की हानि जो है कम से कम होती है। निम्नलिखित में से कौन सी एक खरीफ फसल है? इसमें से अगर देखें तो गेहूँ, सरसों, चना ये तीनों रबी की फसल है, लेकिन कपास जो है खरीफ की फसल है। तो आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। खरीफ के अन्य फसलों में चावल, मक्का, बाजरा, रागी, सोयाबीन, मूंगफली, कपास आदि खरीफ की फसलों के अंतर्गत आती हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय कृषि की मुख्य विशेषता नहीं? तो वो है इसमें औद्योगिक फसलों की प्रधानता है। यह भारतीय फसलों की मुख्य विशेषता नहीं है, ठीक है। बाकी अगर देखें तो भारतीय जो कृषि है वो मानसून पर निर्भर करता है, कृषि पर जनसंख्या का दबाव भी है और ये एक निर्वाह खेती के अंतर्गत आता है। तो इस तरीके से आंसर डी पार्ट हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक प्रकार की खेती है जिसमें किसान को अपने एक जगह से एकत्रित करते हैं और अपने संसाधनों के अनुपात में कृषि उत्पादों को वितरित करते हैं। तो वह कौन सी खेती के बारे में ये चीज़ें कही गई हैं? तो वो खेती होती है सहकारी खेती, कोऑपरेटिव फार्मिंग। आंसर इसका हो जाएगा डी ऑप्शन, ठीक है। सहकारी कृषि के अंतर्गत किसान परस्पर संगठित होकर लाभ प्राप्ति के लिए सामूहिक रूप से खेती करते हैं और कृषक अपनी भूमि पूंजी रकम को एकत्रित करते हैं तथा भूमि को एक तिहाई मानकर, एक इकाई मानकर निर्वाचित प्रबंधन के निर्देशन में संयुक्त रूप से कृषि करते हैं। लाभ का विभाजन कृषक भूमि मूल्य तथा श्रम के अनुपात में करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, किसानों को अपनी कॉफ़ी के लिए जो है बेहतर मूल्य निर्धारण के मदद के लिए कॉफ़ी बोर्ड ने जो है निम्नलिखित में से किसे नवीन मार्केट प्लस ऐप की शुरुआत की है? तो वो कौन हो जाएंगे? तो वो हो जाएगा कॉफ़ी ब्लॉकचेन की शुरुआत की गई है। आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, खेती का वह रूप जिसे किसान और किसान के परिवार के निर्वाह के लिए लगभग सभी फसलें उगाई जाती हैं और पशुपालन किए जाते हैं और उसे पारंपरिक रूप से किस नाम से जाना जाता है? तो उसको जीविका कृषि कहते हैं। आंसर ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, जीविका कृषि। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक खाद्य रोपण फसल नहीं है इनमें से? तो रबड़ हो जाएगा। रबड़ जो है खाद्य रोपण फसल नहीं, बाकी कोको, सुपारी, चाय सब खाद्य रोपण फसल के अंतर्गत आता है। रोपण कृषि के अंतर्गत बड़े बागानों की केवल एक ही फसल उगाई जाती है। रोपण कृषि की सबसे प्रमुख विशेषता इसकी पद्धति है। इसमें फसलों को गेहूं या चावल की भांति बीज बोकर पैदा नहीं करते, बल्कि उनका रोपण किया जाता है, ठीक है। रोपण कृषि के अंतर्गत चाय, कहवा, रबड़, नारियल, कोक आदि फसलों की कृषि की जाती है। अगला प्रश्न, भारत में प्रमुख सुपारी उत्पादक राज्य निम्नलिखित में से कौन सा है? इनमें से तो वो बताना है। सुपारी राज्य की अगर हम बात करेंगे तो आंसर इसका हो जाएगा डी पार्ट, ठीक है। सबसे ज़्यादा सुपारी जो पैदा होता है वो कर्नाटक में होता है। आंसर डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अगर हम बात करें कर्नाटक का तो सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है, इसके बाद केरल का नंबर आता है, फिर तृतीय स्थान पर आता है असम का स्थान। कर्नाटक के सिरसी सुपारी को जीआई टैग भी प्रदान किया गया, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा देश नींबू का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो वो देश हो जाएगा इसमें Bharat. Answer C part correct हो जाएगा, ठीक है। शीर्ष अगर पाँच देखेंगे तो पहला आता है भारत का स्थान, दूसरा है मैक्सिको, तीसरा अर्जेंटीना, चौथा चीन, पांचवा आता है ब्राज़ील का नंबर। निम्नलिखित राज्यों में से काजू का उत्पादक मुख्य उत्पादक राज्य कौन सा है? तो काजू जो है महाराष्ट्र में पैदा होता है सबसे ज़्यादा, तो महाराष्ट्र हो जाएगा। दूसरे स्थान पर आंध्र प्रदेश, तीसरे पर उड़ीसा, चौथे पर कर्नाटक का नंबर आता है। खरीफ फसलों के लिए किस तरह के मौसम की आवश्यकता होती है इनमें से? तो खरीफ फसलों के लिए अगर मौसम की आवश्यकता की अगर हम बात करेंगे तो गर्म और नरम होती है, ठीक है। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। खरीफ फसलों में क्या आता है? तो चावल हुआ, मक्का, बाजरा, रागी, सोयाबीन, मूंगफली, कपास आदि खरीफ फसलें हैं। अगला प्रश्न, आम की हिमसागर किस्म किस राज्य में है? तो आम की हिमसागर किस्म जो है ये पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की खेती के लिए, सूरज सूर्यमुखी की खेती के लिए किस प्रकार की मिट्टी सबसे अच्छी होती है? तो वो होती है रेगुर या फिर रेगर जिसको कहते हैं। आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। सूर्यमुखी को जो है भारत में वर्ष भर उगाते हैं और इसके उत्पादन के लिए 15 से 25 डिग्री तापमान चाहिए और 50 सेंटीमीटर से कम वार्षिक वर्षा और दोमट मिट्टी की उपयुक्त मानी जाती है। प्रमुख उत्पादक राज्यों में कर्नाटक, उड़ीसा, हरियाणा, आंध्र प्रदेश आता है। अगला प्रश्न देखते हैं, हिमाचल प्रदेश आम की कौन सी किस्म पैदावार के लिए प्रसिद्ध है? तो यहाँ पे चौसा का आम सबसे ज़्यादा होता है। आंसर सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है।
और अगर हम बात करें तो चार प्रजातियां हैं, मालदा जो ब्राम्बे ग्रेंज के नाम से जानती है, दूसरा है दशहरी, तीसरा है लंगड़ा, चौथा है चौसा आम। तो चौ चार प्रजातियां होती हैं जो कि ये हिमाचल प्रदेश में चौसा की होती हैं, ठीक है। भारत दुनिया में सबसे बड़ा फल उत्पादक है और कौन सा है? तो दूसरा सबसे बड़ा फल उत्पादक है। राइट आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा, दूसरा, ठीक है। फल के मामले में दूसरे स्थान पर है, प्रथम स्थान पर चीन, तीसरे स्थान पर अमेरिका है, ठीक है। फल के अलावा सब्जी में भारत दूसरे स्थान पर, पहले स्थान पर चीन आता है। दो हज़ार सत्रह अठारह के विश्व में फल उत्पादन के भारत के कौन सा स्थान था? तो दूसरा स्थान था। आंसर इसका बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में कृषि के लिए प्रयुक्त भूमि का परसेंटेज क्या है? तो वो हो जाएगा अड़सठ percent. Answer D part correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में निम्नलिखित में से किसको त्रिपुरा का राज्यफल घोषित किया गया है? तो ये करंट से रिलेटेड क्वेश्चन था, तो ये क्वीन अनानास को घोषित किया गया था, तो आंसर ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, मृदा स्वास्थ्य कार्ड से भारत के किसानों को उनके खेती में उनके खेत में मिट्टी के मापदंडों की जानकारी मिलेगी। तो कितने प्रकार के मापदंडों की? तो बारह मापदंडों की जानकारी मिलेगी, तो आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से किसे जो है किसको छोड़कर सभी खरीफ फसलें हैं इनमें से? तो वो हो जाएगा गेहूँ। गेहूँ जो है रबी की फसल है, बाकी इनमें से सभी खरीफ की फसलें हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वैश्विक कपास उत्पादन में भारत का हिस्सा निम्नलिखित में से किससे अधिक है? तो एक तिहाई से पार्ट से अधिक है। आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मिश्रित मिश्रित खेती की प्रमुख विशेषता है इनमें से? तो इसका आंसर हो जाएगा सी पार्ट, पशुपालन और फल उत्पादन को एक साथ करना यह मिश्रित खेती के अंतर्गत आता है। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में जो है गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन होता है इनमें से? तो वो हो जाएगा ए पार्ट, उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा गेहूं उत्पादन होता है। अब दो हज़ार इक्कीस बाईस के आंकड़ा देख लें तो गेहूं का उत्पादन में पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश था पैंतीस मिलियन टन, दूसरे स्थान पर मध्य प्रदेश है सत्रह दशमलव छः मिलियन टन, पंजाब का तीसरे स्थान पर नंबर आता है। और अगर प्रति हेक्टेयर गेहूं उत्पादन में देखेंगे तो सबसे नंबर पर पंजाब आएगा पहले नंबर पर। निम्नलिखित में से कौन सा प्रकार उस कृषि प्रणाली को दर्शाता है जिसमें एक ही फसल लंबे चौड़े क्षेत्र में उगाई जाती है? तो वो उसको कहते हैं रोपड़ कृषि। आंसर इसका बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, रोपड़ कृषि कहते हैं। इनमें से कौन सी जो है रबी की फसल है? तो रबी की फसल की बात करें तो सरसों जो है रबी की फसल के अंतर्गत आती है, ठीक है। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? गेहूं, जौ, चना, सरसों, मटर, ये सब रबी की फसलें हैं। भारत में सोयाबीन भारत में सोयाबीन किसानों की मदद के लिए ई चौपाल, जिसे आमतौर पर सोया चौपाल प्रोग्राम कहा जाता है, किसके द्वारा जो है की गई ये पहल है? तो इसमें अगर हम आंसर की बात करेंगे तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये किसके द्वारा पहल, अभी 2015 में किया गया था, तो ये करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका डी पार्ट, आईटीसी, ठीक है, आईटीसी के द्वारा ये पहल किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में गेहूं की औसत पैदावार क्या है? तो 2000 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर से अधिक है, तो आंसर इसका ए डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घास जैसे सभी प्रकार के पौधे जिसमें माड़ीदार घास खाद्य बीज होती हैं क्या कहलाते हैं? तो उनको हम अनाज कहते हैं। आंसर इसका बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। भारत में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में धान की फसल के तीन मौसम पाए जाते हैं? तो वो हो जाएगा ब्रह्मपुत्र घाटी में। आंसर इसका बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में चावल के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो दूसरा स्थान रखता है भारत, पश्चिम पहले स्थान पर जो है चीन का नंबर आता है, दूसरे स्थान पर भारत का नंबर आता है, ठीक है। निम्नलिखित में से किस फसल में उत्तर प्रदेश भारत में सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है इनमें से? तो उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करेंगे तो देखिए चावल का उत्पादन जो है उत्तर प्रदेश में दूसरे स्थान पर आता है, पहले स्थान पर पश्चिम बंगाल का है, बाकी आलू, गन्ना, गेहूँ इन सब भी में पहला स्थान जो है उत्तर प्रदेश रखता है भारत में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्दियों में उगाई जाने वाली फसलें जिनकी वसंत में कटाई की जाती है वो कौन सी फसलें होती हैं? तो उन रबी फसल होती हैं, जैसे गेहूँ, जौ, चना, सरसों, मटर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कपास में स्टेम का उपयोग निम्नलिखित में से किसके प्रबंधन के लिए किया जाता है? तो वो होता है चूसक कीट। चूसक कीट के लिए जो है स्टेम का प्रयोग करते हैं। स्टेम एप्लीकेशन का प्रयोग जो है चूसक कीटों के प्रबंधन के लिए जो है करते हैं, ठीक है। वास्तव में अगर देखा तो वास्तविक रूप से बीटी जीव विष प्रोटीन निष्क्रिय रूप में होता है, जैसे ही कीट इस निष्क्रिय जीव को विष को खाता है, इसके रवे आंत में क्षारीय पीएच के कारण जो है घुलनशील होकर सक्रिय विष रूप में परिवर्तित हो जाते हैं और विष जो है मध्य आंत के उपकलीय कोशिकाओं की सतह से बंद कर उसमें जो है छिद्रों का निर्माण करते हैं, जिस कारण से कोशिकाएं फूल कर फट जाती हैं और परिणाम स्वरूप कीट की मृत्यु हो जाती है। तंबाकू की प्रति हेक्टेयर बीज दर क्या होती है? तो वो होता है तीन से पाँच किलो प्रति हेक्टेयर, तो आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ए पी ई डी यानी कि पेडा का जो है विस्तृत रूप बताना है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर इसका हो जाएगा डी पार्ट। कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। Agriculture and processed food product export development authority इसका फुल फॉर्म है। इसे तेरह फरवरी उन्नीस सौ छियासी ईस्वी को भारत सरकार द्वारा, दिसंबर उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में संसद द्वारा कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पादों के निर्यात विकास प्राधिकरण अधिनियम के तहत जो स्थापित किया गया था। किसानों को लाभ पहुंचाने हेतु किस कृषि उपज के सहकारी विपणन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से निम्नलिखित में से किसको इसमें से स्थापित किया गया था? तो वो उस कंपनी का, उस संस्था का नाम क्या था? तो उसका नाम है नैफेड, ठीक है। आंसर इसका ये पार्ट हो जाएगा। नैफेड की अगर हम बात करें तो national agricultural cooperative marketing federation of India इसको कहते हैं, भारतीय कृषि राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ। यह दो अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को स्थापित किया गया था और इसका उद्देश्य था किसानों को लाभ पहुंचाने हेतु कृषि उपज के सहकारी विपणन को बढ़ावा देना।
अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से किस राज्य में हाल ही में यूरेनियम खनन भंडार पाए गए हैं? ठीक है, तो ये भी 2022 के पेपर में पूछा गया था, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये राजस्थान में मिला है, आंसर डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> और अगर हम बात करें तो इसमें देश में सबसे ज़्यादा यूरेनियम के भंडार आंध्र प्रदेश के तिरु तुमरापल्ली और झारखंड में है। और यूरेनियम दुनिया में दुर्लभ चीज़ों में माना जाता है, परमाणु ऊर्जा के लिए काफ़ी उपयोगी जो है साबित होता है। अगला क्वेश्चन है 2020 की रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में कॉपर, भारत में कॉपर अयस्क सबसे बड़ा भंडार है या फिर संसाधन है? तो वो राजस्थान हो जाएगा, ये भी आंसर इसका, ठीक है।
लेटेस्ट डाटा के अनुसार राजस्थान इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोलार सोने की खाने किस राज्य में स्थित है? तो कर्नाटक हो जाएगा, ठीक है। कोलार गोल्ड जो सोने की खाने हैं वो कर्नाटक राज्य में कोलार जिले में स्थित है, इसका मुख्यालय भी यही है। <clears throat> भिलाई इस्पात संयंत्र के लौह अयस्क का स्रोत क्या है? तो वो डल्ली राजहरा है, राजहरा है जो कि यहाँ पे लौह अयस्क के स्रोत हैं। भिलाई इस्पात संयंत्र को लौह अयस्क की प्राप्ति दिल्ली राजहरा से खान से मिलता है और ये खान कहाँ पर है? तो छत्तीसगढ़ के बालोद जिले में स्थित है, ठीक है। अब भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना रूस के सहयोग से छत्तीसगढ़ राज्य में किया गया था। कोरबा खान जो है एक कोयला खान है और ये छत्तीसगढ़ के कोरबा जिले में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में खेतड़ी परियोजना किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो खेतड़ी परियोजना की अगर हम बात करेंगे तो इसमें खेतड़ी परियोजना जो है तांबा के लिए जो है प्रसिद्ध है, तो आंसर इसका हो जाएगा सी पार्ट तांबा, ठीक है। खेतड़ी परियोजना जो है तांबा उत्पादन के लिए फेमस है, तो आंसर इसका सी पार्ट हो जाएगा। ये राजस्थान के झुंझुनू जिले में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग टेलीफोन, कंप्यूटर आदि का निर्माण करता है? तो वो इलेक्ट्रॉनिक उद्योग होता है। आंसर इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित निम्न श्रेणी का भूरा कोयला कहलाता है, क्या कहते हैं उसको? जो निम्न श्रेणी का भूरा कोयला हो तो उसको हम कहते हैं lignite. Answer B part correct हो जाएगा, ठीक है। काला जो होता है, कोयला जो होता है काला भूरा तलछटी चट्टान है जिसमें कार्बन और हाइड्रोबन हाइड्रोकार्बन की उच्च मात्रा होती है। कोयले को एक नवी, गैर नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत के रूप में भी वर्गीकृत किया गया है। इसके चार प्रकार हैं, एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस, पीट और लिग्नाइट, ठीक है। और इसमें अगर हम देखें तो कार्बन की मात्रा और उनके उत्पादित ऊष्मा की मात्रा पर जो है कोयले की श्रेणी नियुक्त की जाती है, निर्भर करती है। तो एंथ्रेसाइट इसमें 80 परसेंट से 90 परसेंट कार्बन होता है और इस किस्म के कोयले का ऊष्मीय मान सर्वाधिक होता है। बिटुमिनस में कार्बन की मात्रा 60 से 80 परसेंट होता है और भूरा कोयला में लिग्नाइट जो होता है उसमें कार्बन की मात्रा 40 से 60 परसेंट और ये सबसे निम्न श्रेणी का भूरा कोयला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लौह अयस्क की महत्वपूर्ण खदान कुद्रेमुख है और इनमें से वो क्या आंसर हो जाएगा? तो डी पार्ट हो जाएगा कर्नाटक, ठीक है, कर्नाटक में है। वर्ष उन्नीस सौ वर्ष किस वर्ष में कोलकाता में हुगली नदी के पास जो है रिसरा में पहली जूट मिल स्थापना की गई थी? तो वो हुआ था 1855 में। आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है, अंग्रेजों के ज़माने में। सो जूट को सोने का रेशा कहते हैं और जूट उद्योग का पहला कारखाना कोलकाता के समीप रिसरा नामक स्थान पर 1855 में लगाया गया था। भारतीय जूट निगम की स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में जूट के आयात निर्यात आंतरिक बाजार की देखभाल के लिए किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीमेंट का उत्पादन करने में भारत में विश्व का भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? सीमेंट के उत्पादन में दूसरा स्थान है। 2020 के आंकड़ों के अनुसार देखेंगे तो प्रथम स्थान चीन पर है, दूसरा और तीसरे स्थान पर भारत है और तीसरे स्थान पर वियतनाम है, ठीक है।
दिसंबर 2018 तक उपलब्ध जानकारी के अनुसार आ, किस राज्य में तांबा इसका सबसे बड़ा भंडार है? तो ये हो जाएगा राजस्थान, ठीक है। खेतड़ी जो है तांबा के लिए प्रसिद्ध है और राजस्थान में ही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। और अगर हम देखेंगे उत्पादन की दृष्टि से तो पहले स्थान पर मध्य प्रदेश आएगा तांबा अयस्क में। भंडारण सबसे ज़्यादा राजस्थान में है। वर्ष 2012 तक उपलब्ध जानकारी के अनुसार विश्व में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो वो हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। आंसर इसका बी सी पार्ट हो जाएगा। अब एक करंट अफेयर से रिलेटेड, सॉरी करंट से रिलेटेड ये क्वेश्चन होंगे तो इसको आप करंट में देख लीजिएगा, ठीक है। अब 2020 के आंकड़ों के अनुसार भी ऑस्ट्रेलिया ही बॉक्साइट पर प्रथम स्थान पर है। वर्ष 2014 तक देखिए, अब 2014 का डाटा दिया गया है और इसके जानकारी के अनुसार विश्व में टिन का अग्रणी उत्पादक तो उस समय था चीन, ठीक है, आंसर चीन ही हो जाएगा। बालाघाट तथा मलाजखंड क्षेत्र झुंझुनू की खेतड़ी सिंघना क्षेत्र किसके लिए प्रसिद्ध है? तो खेतड़ी सिंघना क्षेत्र, खेतड़ी जहां आ गया वो तांबा के लिए प्रसिद्ध हो जाएगा। आंसर इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। भारत का सबसे बड़ा तांबा, भारत का सबसे बड़ा तांबा कच्ची धातु उत्पादक राज्य कौन सा है इनमें से? तो इसका आंसर हो जाएगा डी पार्ट, वो है Madhya Pradesh. Answer D part correct हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से पुनः पूर्ति, पूर्ति योग्य संसाधन कौन से इनमें से? तो वो हो जाएगा सौर और पवन ऊर्जा, ये पूर्ति योग्य संसाधन है, ठीक है। अगला प्रश्न है, आंध्र प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र सक्रिय रूप से पेट्रोलियम के उत्पादन से जुड़ा है? तो वो कृष्णा गोदावरी बेसिन जुड़ा हुआ है। आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में भारत का कौन सा राज्य जूट यानी कि पटसन निर्मित वस्तुओं का अधिकतम निर्यात करता है? तो वो पश्चिम बंगाल ही करता है। आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। प्रथम जूट खाना, जूट का कारखाना 1855 में कोलकाता में लगाया गया था। भारत में निम्नलिखित उद्योगों में से किस उद्योग में सार्वजनिक क्षेत्र में सबसे अधिक पूंजी निवेश हुआ है? तो इनमें से अगर हम देखेंगे तो वो हो जाएगा लौह इस्पात युग में सबसे ज़्यादा निवेश हुआ है, तो आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। कोयम्बटूर को दक्षिण का भारत का मानचेस्टर क्यों कहते हैं? तो कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मानचेस्टर जो है इसके कपास उद्योग के कारण कहा जाता है, तो आंसर इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सबसे प्रमुख वस्त्र निर्माण केंद्र है इनमें से? तो महाराष्ट्र होगा। आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान स्टील निर्माण से संबंधित नहीं है? तो जमशेदपुर है, बर्नपुर है, दुर्गापुर है, लेकिन झरिया झारखंड जो है स्टील निर्माण उद्योग केंद्र नहीं है, यहाँ पे कोयला <clears throat> उत्पादन किया जाता है। किस शहर को steel, steel city of India के नाम से जानते हैं? तो वो है जमशेदपुर। आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। जमशेदपुर छोटा नागपुर पठार में स्थित है, एक शहर है जिसे स्टील सिटी ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं। ये पूर्वी सिंहभूम जिले का मुख्यालय, यहाँ भारत की पहली निजी क्षेत्र की लौह और इस्पात कंपनी जमशेद टाटा ने जो है स्थापित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अब क्वेश्चन परिवहन से देखेंगे। जल परिवहन में क्वेश्चन पहला देखें तो भारत का सबसे प्रसिद्ध स्वर्णिम चतुर्भुज सुपर हाईवे निम्नलिखित में से किस प्रमुख शहर को नहीं जोड़ता? तो हैदराबाद को नहीं जोड़ता, आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और साथ में चेन्नई को आपस में जोड़ता है, जो कि 2001 में अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा यह शुरुआत किया गया था, ठीक है। कौन सा कृत्रिम बंदरगाह इनमें से? तो वो हो जाएगा चेन्नई। चेन्नई का बंदरगाह क्या है? कृत्रिम बंदरगाह है, मानव निर्मित बंदरगाह है, उन्नीस सौ तैंतीस में विकसित किया गया था। प्रस्तावित पूर्वी समर्पित फ्रंट फ्रंट कॉरिडोर की लंबाई कितनी हो है? तो अट्ठारह सौ छप्पन किलोमीटर लंबाई है। आंसर इसका हो जाएगा डी पार्ट, ठीक है। और इसमें जो है देखेंगे तो लुधियाना, पंजाब से दुनकुनी और पश्चिम बंगाल को ये जोड़ता है। भारत में लगभग प्रमुख बंदरगाह की संख्या कितनी है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो प्रमुख बंदरगाहों की संख्या की अगर हम बात करें तो आंसर हो जाएगा डी पार्ट, बारह है टोटल, लेकिन वर्तमान में अगर देखा जाए तो तेरह बंदरगाह हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मार्मुगाओ बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? मार्मुगाओ बंदरगाह की बात करेंगे तो ये गोवा राज्य में स्थित है। आंसर इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। थल परिवहन की अगर हम बात करें तो भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग राजमार्ग कौन सा है? तो अगर हम बात करें तो N H forty four answer जो है बी पार्ट हो जाएगा। यह सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग जिसे एन एच सेवन के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा दो दूरस्थ स्थित स्थान पूर्वी पश्चिमी गलियारे से जुड़े हैं? तो सिलचर और पोरबंदर जो है पूर्वी और पश्चिम गलियारे से जुड़ा हुआ है, तो आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। प्रसिद्ध पीर पंजाल रेलवे सुरंग कहाँ पर स्थित है? तो यह जम्मू कश्मीर में स्थित है। आंसर इसका बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। भारत का सर्वाधिक लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो ये हो जाएगा एन एच फोर्टी फोर, ठीक है, आंसर डी पार्ट हो जाएगा, जो कि एन एच सेवन का ही भाग है, जो कि ये श्रीनगर से आरंभ होकर कन्याकुमारी तक समाप्त होता है, ठीक है। भारत की सड़क प्रणाली का विश्व में कौन सा स्थान है? तो दूसरा स्थान आता है, आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। पहले स्थान पर जो है संयुक्त राज्य अमेरिका है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के किस तटवर्ती शहर में सबसे लंबा समुद्री पुल अवस्थित है? तो वो है मुंबई में। आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। राजीव गांधी लिंक है जो कि सबसे लंबा है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें है तो देखते हैं, तो दिया गया है भारत में नदी पर बना सबसे लंबा पुल कौन सा है इनमें से? तो महात्मा गांधी सेतु गंगा नदी पर बना हुआ है। आंसर डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, आंसर डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। और अगर हम बात करें वर्तमान की तो ब्रह्मपुत्र नदी पर निर्मित भूपेन हजारिका से जिसे ढोला सदिया सेतु कहते हैं, भारत का सबसे लंबा नदी पुल है। इसकी लंबाई नौ दशमलव एक पाँच किलोमीटर है और यह सेतु असम और अरुणाचल प्रदेश को जोड़ता है। गतिमान एक्सप्रेस एक सेंटीमीटर हाई एक सेमी हाई स्पीड ट्रेन है जो नई दिल्ली से आगरा के बीच अधिकतम कितने किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है? तो ये एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटा से चलती है, ठीक है। श्री रामायण एक्सप्रेस भारत खंड के लिए यात्रा कितने अवधि दिनों की है? तो ये सोलह दिनों की है total. Answer C part correct हो जाएगा।
दिल्ली मेट्रो दिल्ली मेट्रो को अपनी प्रथम ड्राइवर रहित रेलगाड़ी किस देश से प्राप्त हुई थी? तो ये दक्षिण कोरिया से प्राप्त हुई है। आंसर इसका बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और निम्नलिखित में से कौन सा हवाई अड्डा भारत का पहला हवाई अड्डा है जो पूरी तरह से जो पूरी तरह से नवीकरणीय ऊर्जा का संचालन संचालित होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी पार्ट दिल्ली एयरपोर्ट है। जून 2022 से दिल्ली एयरपोर्ट जो है भारत का हवा भारत का पहला हवाई अड्डा बन गया जो पूरी तरह से नवीकरणीय ऊर्जा से संचालित हो रहा है, ठीक है। नवीकरणीय यानी कि सौर ऊर्जा से। पांगक्योंग के उद्घाटन से पहले सिक्किम राज्य की राजधानी गंगटोक का निकटतम हवाई अड्डा कौन सा था? तो वो था बागडोगरा। आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। भारत में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे कितने हैं टोटल? तो अगर प्रश्नकाल की बात करें तो सत्रह थे, लेकिन वर्तमान में 2022 में इनकी कुल संख्या उनतालीस हो गई है अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों की। सी एस आई आर राष्ट्रीय एरोस्पेस प्रयोगशाला द्वारा क्या निर्माण नामक कौन सा नामक भारत के स्वदेशी हल्के परिवहन विमान डिजाइन और विकसित किया जा रहा है? तो वो है सारस। आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, सारस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राज्य एवं राजधानी और भाषा से क्वेश्चन देख लेते हैं। और निम्नलिखित में से जो है कौन सा निम्नलिखित में से कौन सा केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी इनमें से नहीं है? तो वो है आइजोल। आंसर इसका क्या हो जाएगा? सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। आइजोल जो है मिजोरम की राज्य की राजधानी है। मिजोरम की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुई है। शेष तीन जो है केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी है। दमन दीव जो है राजधानी, दमन दीव की राजधानी दमन है। पुडुचेरी की राजधानी पुडुचेरी है। लक्षद्वीप की राजधानी कावरत्ती है। लक्षद्वीप की राजधानी कौन सा है? तो कावरत्ती हो जाएगा। आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। आइजॉल जो है मिजोरम की है, सिलवासा दादरा नगर हवेली की है और पोर्ट ब्लेयर जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह की है। स्वतंत्रता के बाद भाषा के आधार पर बने भारत के पहले राज्य का क्या नाम है? तो वो है Andhra Pradesh. Answer A part correct हो जाएगा। उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र भाषा आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य बना था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मसाई जनजाति के लोग कस्बे मसाई जनजाति के लोग लंबे बहुत गहरे भूरे रंग के त्वचा वाले होते हैं जो ज़्यादातर कहाँ पाए जाते हैं? तो ये ज़्यादातर पूर्वी अफ्रीका में पाए जाते हैं। आंसर इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अपतानी अपतानी जनजातियाँ निम्नलिखित में से किस राज्य के मूल निवासी हैं? तो अपतानी जनजातियाँ अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती हैं। आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, यहाँ की ये मूल निवासियाँ हैं। पणजी किस राज्य की जो है राज्य भारतीय राज्य की राजधानी है? पणजी, तो पणजी जो है गोवा की राजधानी है। आंसर इसका बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। गोवा की राजधानी पणजी है। उन्नीस सौ इकसठ तक ये पुर्तगाली शासन रहा था। महसनर महनसर, डूंगरपुर, चूरू, नारलाई शहर भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये सब राजस्थान में स्थित है। आंसर इसका जो है सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। पोर्ट ब्लेयर किसकी राजधानी है? पोर्ट ब्लेयर जो है आंध्र प्रदेश और सॉरी अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी है। इनमें से कौन सा भारत का सबसे पहला और एक राज्य मात्र केंद्र शासित प्रदेश है जहां का सारा कामकाज पूर्णतया सौर ऊर्जा से संचालित होता है? तो वो है दीव। आंसर इसका डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। हंड्रेड परसेंट यहाँ पर सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। नेपाली भाषा मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है? तो सिक्किम में बोली जाती है। ये आंसर इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति नीलगिरी पहाड़ियों में नहीं पाई जाती? तो वो है मोघ। आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है।
को, अ, चो, अ, चोलकाइन, अ, कुम-, कुरुम्बास, कुट्टाइन, कादर और करेगा कोरगा भारत के किस भाग में आदिम जनजातियां समूह हैं? तो ये सारी समूह की जो जनजातियां हैं ये केरल राज्य में पाई जाती हैं। आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए आंध्र प्रदेश की जनजातियों में लंबाटा, गोंड, चेंचू, बंजारा आते हैं। अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर औंजे, जारवा, अंडमानी, निकोबारी, सेंटलीज आते हैं। ओडिशा पर भुइया, गोंड, खरिया, कोल, ओराव, संथाल जनजातियाँ पाई जाती हैं। भूटिया जनजाति जो अपनी पारंपरिक भव्यता और कला पाक शैली के लिए जो है व्यापक रूप से जानी जाती है, वो किस राज्य में मिलती हैं? तो ये सिक्किम में मिलती हैं। आंसर ये पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अंगामी वही जनजातियाँ हैं जो कहाँ पर रहती हैं? तो अंगामी जनजातियाँ नागालैंड में रहती हैं। आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। निकोबार द्वीप समूह में सेंटलीज जनजातियाँ पाई जाती हैं। मिजोरम में मिजो और लाखर जनजातियाँ होती हैं। नागालैंड में अंगामी, नागा, कोन्यक जनजातियाँ होती हैं। राजस्थान में भील, मीणा, गरसिया जनजातियाँ पाई जाती हैं। कौन सी जनजातियाँ पश्चिम बंगाल की प्रमुख जनजातियाँ हैं? ज़्यादातर बांकुड़ा, पुरुलिया जिलों में पाई जाती हैं, तो वो है संथाल जनजातियाँ। आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब प्रमुख शहर में देखें तो निम्नलिखित में से किस शहर को जो है राजस्थान का सफ़ेद शहर कहते हैं? तो वो है उदयपुर। उदयपुर को सफ़ेद शहर कहते हैं, ठीक है। इसको पूर्व का वेनिस भी कहा जाता है। मेवाड़ की राजधानी उदयपुर की स्थापना महाराणा उदय सिंह ने पंद्रह सौ उनसठ में किया था। निम्नलिखित में से 2014 में बनाया गया भारत का उनतीसवां राज्य कौन सा है? तो वो है तेलंगाना, ठीक है। 2014 2 जून 2014 को आंध्र प्रदेश का विभाजन करके उनतीसवां राज्य तेलंगाना बना था। अब वर्तमान में अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। दक्षिण भारत का मानचेस्टर किसको कहते हैं? तो दक्षिण भारत का मानचेस्टर कोयम्बटूर को कहते हैं। आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उत्तरी भारत के मानचेस्टर उत्तर प्रदेश राज्य के कानपुर शहर को कहते हैं और दक्षिण भारत का मानचेस्टर तमिलनाडु के कोयम्बटूर को कहते हैं। और भारत का मैनचेस्टर गुजरात राज्य के अहमदाबाद शहर को कहा जाता है। आंध्र प्रदेश का विजयवाड़ा शहर किस नदी के किनारे है? तो ये है कृष्णा नदी के किनारे। आंसर इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तिरुचिरापल्ली पल्ली जो है कावेरी नदी किनारे है। राजमुंद्री ये नासिक गोदावरी नदी किनारे, संबलपुर कटक उड़ीसा महानदी किनारे, उज्जैन क्षिप्रा नदी के किनारे है। मयूर, अ, मयूर गुड़ को हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया है और ये जो है मयूर, मयूर भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये केरल राज्य में स्थित है, ठीक है। 2019 में ये प्रदान किया गया था इडुक्की राज्य, इडुक्की जिले, केरल के इडुक्की जिले में जो है मयूर गुड़ का निर्माण सदियों से पारंपरिक विधि द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न, श्रीनगर किस नदी के तट पर स्थित है? श्रीनगर जो है झेलम नदी के तट पर स्थित है। आंसर इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। उलर झील जो है भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, जो कि ये वहीं पर पाई जाती है श्री जम्मू कश्मीर में। ढलाई और ऊना कोटी किस राज्य में मिलते हैं? तो ये जिले हैं, तो ये जिले जो है त्रिपुरा राज्य के हैं। आंसर इसका सी पार्ट हो जाएगा। त्रिपुरा की राजधानी का नाम क्या है? अगर अगरतला, ठीक है। अब कुछ विविध चीज़ें देख लेते हैं, जैसे कि एक एकड़ में कितने वर्ग गज होते हैं? तो चार हज़ार आठ सौ चालीस वर्ग गज होता है, तो आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यानी फिर चार हज़ार चार सौ छियालीस दशमलव चार हज़ार छियालीस दशमलव नाइन एट मीटर स्क्वायर होता है अगर मीटर में पूछा जाएगा तो, और फीट में पूछा जा, जाएगा तो तैंतालीस हज़ार पाँच सौ साठ फीट स्क्वायर होता है। हेक्टेयर में दशमलव चार जीरो चार सात हेक्टेयर होता है एक एकड़ में। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत का पहला हर घर जल प्रमाणित राज्य बन गया है? तो वो बना है गोवा राज्य। आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये करंट अफेयर्स था क्वेश्चन। पेमा यांगसे मठ, पेमा यांगसे मठ निम्नलिखित किस राज्य में स्थित है? तो ये सिक्किम राज्य में स्थित है। आंसर डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
भारतीय प्रायद्वीप तो कहाँ तक फैला हुआ है? तो ये फैला हुआ है हिंद महासागर तक। आंसर इसका बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा सही है इनमें से बताना है। तो देखिए भारत की तटीय रेखा चक्रवातों से सुरक्षित है तो गलत है, ठीक है। और ग्रीष्म ऋतु जो है पवन भूमि से महासागर की तरफ बहती है, भी गलत है। एक अति उच्च दबाव वाली प्रणाली द्वारा उसके आसपास घूमती अति उच्च गति वाली पवनों के साथ एक चक्रवात का निर्माण होता है, भी गलत है। शीत ऋतु में पवन भूमि से महासागर की ओर बहती है तो ये सही है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, बाकी सारे गलत हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य ने जो है सर्वप्रथम भूमिगत जल की कमी से बचने के लिए प्रत्येक भवन में बारिश के पानी के संग्रहण को अनिवार्य कर दिया था? तो वो तमिलनाडु राज्य था। आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। वर्ष 2015 में अब ये करंट अफेयर से क्वेश्चन था, भारत द्वारा अंटार्कटिका में स्थापित स्टेशन का नाम क्या है? तो भारतीय है। आंसर इसका डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अंटार्कटिका में भारत के कितने अनुसंधान केंद्र हैं? तो तीन अनुसंधान केंद्र। तीन कौन कौन से हैं? तो देखिए भारत में अगर बात करें तो दो अनुसंधान के, एक दक्षिणी गंगोत्री उन्नीस सौ चौरासी में, मैत्री उन्नीस सौ अट्ठासी और दो हज़ार पंद्रह में भारतीय अनुसंधान केंद्र स्थापित किया गया। निम्नलिखित में से किस हिल स्टेशन आप पर आपको जो है चेपारा झरना, पोथमेडू पॉइंट पॉइंट और अडुका झरना मिलेंगे? तो किस जो है हिल स्टेशन पर मिलेंगे? तो ये मुन्नार हिल स्टेशन पर मिलेंगे। आंसर इसका डी ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा, मुन्नार। मुन्नार हिल स्टेशन जो है केरल का एक प्रमुख पर्वतीय स्थल है, केरल के इडुक्की जिले में आता है। निम्नलिखित में से कौन सा जरीब का हिस्सा है इनमें से? तो सभी है इसमें, फीता, छल्ला, गट्ठा, सभी जरीब के हिस्से होते हैं। भारत का हिमाद्री स्टेशन इनमें से कौन सा है? तो आर्कटिक में स्थित है। आंसर इसका डी ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। मिट्टी का स्वास्थ्य परिपत्र के संबंध में क्या सत्य है? तो मिट्टी के स्वास्थ्य परिपत्र के संबंध में अगर हम देखें तो डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। निःशुल्क प्राप्त होता है, अधिक उपज के लिए मिट्टी की गुणवत्ता है तो जो जानकारी देता है, फसल की आवश्यकता अनुसार उर्वरक सही रूप से मात्रा की जानकारी देता है। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर स्थित है? तो ये कानपुर में स्थित है। उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना हुई थी। भारतीय कपास अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर स्थित है? तो कपास अनुसंधान संस्थान ये नागपुर महाराष्ट्र में है। आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब कुछ अनुसंधान देख लीजिए। चावल अनुसंधान की बात करेंगे भारतीय केंद्रीय तो कटक उड़ीसा में है। गन्ना अनुसंधान की बात करें तो लखनऊ उत्तर प्रदेश में। आलू अनुसंधान संस्थान केंद्र की बात करेंगे तो शिमला हिमाचल प्रदेश में है। तंबाकू अनुसंधान केंद्र आंध्र प्रदेश राजमुंद्री में है। वन अनुसंधान केंद्र ये कहाँ पर संस्थान? देहरादून उत्तराखंड में। अब इसे मिलान करना है, ठीक है। Grain Indian Indian grain storage management and research institute ये किस जिले में पड़ता है? तो ये हापुड़ जिले में है, ठीक है। और राष्ट्रीय उद्यमिता लघु व्यवसाय और विकास संस्थान ये कहाँ पर पड़ता है? तो ये नोएडा में पड़ता है। और गोविंद वल्लभ पंत सामाजिक विज्ञान संस्थान ये कहाँ पर पड़ता है? तो ये इलाहाबाद में पड़ता है। हरिश्चंद्र अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर पड़ता है? तो इलाहाबाद में पड़ता है, प्रयागराज में। तो आंसर इस तरीके से इसका पार्ट करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है इनमें से? तो आम्र वर्षा उड़ीसा में होता है, यह गलत है, ठीक है। बाकी सारे सही हैं, ठीक है। आंसर इसका क्या हो जाएगा? D part.
किस स्थान पर आर्द्रता जानने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? किसी स्थान की आर्द्रता जानने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो हाइग्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। आंसर ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। हाइग्रोमीटर से आर्द्रता जाना जाता है। पायरोमीटर जो है सतह का तापमान का मापन और हाइग्रोमीटर हाइड्रोमीटर द्वारा द्रवों का आपेक्षिक घनत्व मापा जाता है। पेरिस्कोप पनडुब्बियों में उपयोग होने वाला उपकरण जिसकी सहायता से पानी में डूबे हुए पानी की सतह पर किसी वस्तु को देखा जाता है, ठीक है, और इसके द्वारा प्रेक्षक छिप छिपा रहकर भी अपने चारों ओर का वातावरण देख सकता है। भारत के राष्ट्रीय सर्वेक्षण मानचित्रण संगठन को विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के तहत कब स्थापित किया गया था? तो उन्नीस सौ सड़सठ, सॉरी, सत्रह सौ सड़सठ में स्थापित किया गया था। तो आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। इसका मुख्यालय देहरादून उत्तराखंड में स्थित है। सर्वे मैप पैंतालीस डी सेवन के अंतर्गत कौन कौन से राज्य हैं? तो ये गुजरात और राजस्थान आते हैं। आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। Tea board tea tea board of India के मुख्य मुख्य कार्यालय कहाँ पर स्थित है? तो इसका कार्यालय कोलकाता में स्थित है। उन्नीस सौ चौवन में इसकी स्थापना की गई थी। हरिश्चंद्र अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर स्थित है? तो हरिश्चंद्र अनुसंधान संस्थान इलाहाबाद प्रयागराज में स्थित है। आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। और ये जो है गणित और सैद्धांतिक भौतिकी के शोध में समर्पित एक प्रमुख संस्थान है। ये प्रयागराज में भारत में अवस्थित परमाणु ऊर्जा विभाग द्वारा भारत सरकार द्वारा वित्त पोषित है। तो ये था आज का ओवरऑल वीडियो जिसको हम लोगों ने देखा, डिस्कस किया। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और दो सौ निन्यानवे यानी कि थ्री हंड्रेड क्वेश्चन है जो कि आपके संपूर्ण भूगोल कंप्लीट हो गया। इसमें हमें लग रहा है कोई चीज़ बची नहीं होगी, ठीक है। कुछ चीज़ें हैं जो डाटा हैं जो करंट अफेयर से रिलेटेड होती हैं तो उसको आप पढ़ लीजिएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साथ ही साथ शेयर करना भी मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.